नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और स्टेट PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए ये सभी क्लासें ली जा रही है आपकी, और इनमें आपने देखा है कि हम लोग भारत का इतिहास कवर कर रहे हैं। और इससे पहले आपने देखा होगा कि हम लोग प्राचीन भारत का इतिहास भी देख चुके हैं। उसके बाद आप लोगों ने मध्यकालीन भारत का इतिहास देखा और इसमें मध्यकालीन इतिहास में लास्ट चैप्टर आपका कौन सा था, पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दियों के जो धार्मिक आंदोलन हुए थे ना, उस पर हम लोगों ने एक विस्तार से बात की हुई थी। और याद रखिएगा, अगर आप लोग इन सभी क्लासों को कवर करते हैं तो मुझे लगता है कि प्रीलिम्स में आप लोगों को फ़ायदा पहुंचाएंगी और साथ ही में आपको मुख्य परीक्षा में भी काफ़ी फ़ायदा पहुंचाने वाली हैं ये क्लासें, क्योंकि आप देखिए कि आपका बेस भी मजबूत होगा। और इसके लिए आपकी स्पेशल एक प्ले लिस्ट सूची बना दी गई है जिसका नाम है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। इसी में आपकी सभी क्लासें डली रहेंगी, फिर चाहे वो इतिहास की हों या भूगोल की हों या आप देखिए कि संविधान की हों, अर्थव्यवस्था की हों और तमाम आपके जो भी सब्जेक्ट प्रीलिम्स में आते हैं उन सभी की उसमें क्लासें मिल जाएंगी आपको। आज हम लोग बात करेंगे क्षेत्रीय राजवंशों के बारे में कि आप सभी जानते हैं कि दिल्ली सल्तनत के विघटन के बाद छोटे-छोटे राज्यों पर जो राजवंशों की स्थापना होती है उनके बारे में हमें पढ़ना है। क्या करना है, उनके बारे में एक सामान्य जानकारी या आप कहिए कि एक ओवरव्यू लेना है। चौदहवीं शताब्दी में दिल्ली सल्तनत के विघटन की प्रक्रिया आरंभ हो गई और दिल्ली के सुल्तानों की निर्बलता एवं साम्राज्य में विद्यमान अराजकता की स्थिति का लाभ उठाकर अनेक महत्वाकांक्षी सरदारों ने स्वतंत्र राज्यों की स्थापना कर डाली। एक देखिए उदाहरण देता हूं आपको। आप सभी जानते हैं कि जब हमारा देश आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस की बात कर रहा हूँ, उसके बाद आपने देखा एक सबसे बड़ी पार्टी उभर के आई कांग्रेस पार्टी, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि भारत की आज़ादी में कांग्रेस का एक बहुत बड़ा योगदान रहा है। और आप देखिए कि कांग्रेस के छत के नीचे ही सभी लोगों ने उसमें भागीदारी की और देश के आंदोलन में अपना योगदान किया। और कुछ साल सालों आप देखते हैं कि भारत में कांग्रेस का एक छत्र राज बना रहता है, आज़ादी के बाद की बात कर रहा हूँ। लेकिन आप देखते हैं कि इंदिरा गांधी के समय प्रधानमंत्री बनने के बाद आप देखते हैं राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया, छोटी-छोटी पार्टियों का उदय हुआ। और आप देखते हैं कि छोटी इंदिरा गांधी जब चुनाव हारती हैं, कमज़ोर पड़ती हैं, तो विभिन्न राज्यों में आपने देखा होगा कि छोटी-छोटी राजनीतिक पार्टियों का एक तरह से दमदार होती हैं और सत्ता में आने लगती हैं। और आज आप लोग देखिए कि अपने एक तो आप देखते हैं कि जिस समय कांग्रेस कमज़ोर हुई तो बाकी राज्यों में जैसे समाजवादी पार्टी हो गई, या आप देखिए बहुजन समाजवादी पार्टी हो गई, शिवसेना हो गई, इस तरह से राष्ट्रीय जनता दल हो गई, और आप देखिए कि नीतीश कुमार की जेडीयू हो गई, इस तरह की कई, ममता बनर्जी की टीएमसी हो गई। तो उसी तरह की आप देखिए दिल्ली सल्तनत के खत्म होने के बाद, इन राजाओं के कमजोर पड़ने के बाद आप देखिए कि बाकी छोटे-छोटे राज्यों में भी शासन राजवंशों की स्थापना हो जाती है। सल्तनत के अधीन अनेक राज्यों ने भी केंद्र की सत्ता को मानने से इनकार कर दिया और फलस्वरूप समस्त भारत में अनेक नए स्वतंत्र राज्यों का उदय हुआ। इन राज्यों का विस्तार क्षेत्र विशेष में हुआ और बाबर के आक्रमण के पूर्व इन राज्यों की भारतीय राजनीति में महत्वपूर्ण भूमिका रही। दिल्ली सल्तनत की विघटन की प्रक्रिया उत्तरी भारत से आरंभ हुई थी और आप देखेंगे कि मोहम्मद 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 बिन तुगलक और उसके पश्चात अनेक राज्य दिल्ली सल्तनत से स्वतंत्र हो गए, आज़ाद होने लगे। इन राज्यों में आप देखेंगे कश्मीर हो गया, जौनपुर हो गया, मालवा हो गया, राजपूताना हो गया, गुजरात हो गया, उड़ीसा हो गया, बंगाल हो गया, कामरूप कामरूप के राज्य हो गए। और पहले आप सभी जानते हैं कि एक जो सुल्तान हुआ करता था, राजा हुआ करता था, उसका पूरे भारत पर एक छत्र राज रहता था। और आप देखते हैं कि दिल्ली में बैठकर वो शासन करता था। विभिन्न राज्यों में आप देखते हैं कि छोटे-छोटे राज्यपाल की तरह आप लोग देखिए कि उनकी नियुक्ति कर देता था। जैसे ही दिल्ली की सत्ता कमजोर पड़ती है, राजा कमजोर पड़ता है, तो ये राज्य राजा जो राज्यपाल थे ना एक तरह से, ये अपने आप को स्वतंत्र कर लेते हैं कि हम ही यहाँ के राजा बन चुके हैं, अब हम दिल्ली के राजा की कोई बात नहीं मानेंगे, दिल्ली की गद्दी पर जो भी सुल्तान बैठेगा उसकी बात नहीं मानेंगे। तो ऐसा ही हुआ। फिर आप देखेंगे कि यहाँ दिल्ली सल्तनत के पतन के समय भारत की राजनीतिक स्थिति अगर आप देखें तो ये आप, आपका पड़ोसी अफगानिस्तान, गजनी, कश्मीर, लाहौर, गुलाम, ये आप देखें सिंध और खानदेश, बरार, अहम, अहमदनगर, बीबर, बीदर, खीजापुर, गोंडवाना, बंगाल, देख रहे हैं आप लोग। और तो ये आपको विजयनगर इस तरफ आपको देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? विजयनगर देखने को मिल जाएगा। ये गुजरात वाला क्षेत्र है। यहाँ आप देखेंगे राजपूताना, गुज कहाँ, राजस्थान वाले क्षेत्र में। यहाँ आप देखेंगे मालवा, मालवा का क्षेत्र हो गया। और इस क्षेत्र में आप देख रहे हैं कि दिल्ली सल्तनत थी, यहाँ ही इसी क्षेत्र में तो फैली हुई थी दिल्ली सल्तनत। तो इस map को भी याद रखिएगा, मुझे लगता है कि याद रखना चाहिए। क्या करना चाहिए? रखना चाहिए। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जौनपुर का, जो सरकी राज्य था। कौन? सरकी राज्य था। और इसमें आप देखेंगे दिल्ली सल्तनत से स्वतंत्र होने वाला पहला राज्य जौनपुर था। और जौनपुर नगर की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने 1360 में की थी और यह सल्तनत के पूर्वी प्रांतों का केंद्र बन गया। और तेरह सौ चौरानवे में मोहम्मद तुगलक द्वितीय ने अपने प्रभावशाली अमीर ख्वाजा, जहां मलिक सरवर को मलिक उस शरकपुर का स्वामी बहाल किया और इसका मुख्यालय आप देखेंगे तो जौनपुर को बनाया गया। ख्वाजा जहां ने जहां ने अपनी शक्ति का विस्तार अलीगढ़ से बिहार तक कर लिया और एक स्वतंत्र सुल्तान की हैसियत से शासन करने लगा। तेरह सौ निन्यानवे में उसकी मौत के पश्चात उसका दत्तक पुत्र मुबारक शाह जौनपुर का शासक बनता है और मैसूर के आक्रमण के पश्चात दिल्ली में व्याप्त अव्यवस्था का लाभ उठाकर उसने अपने आप को दिल्ली से स्वतंत्र घोषित कर लिया और उसने सुल्तान की पदवी धारण की और अपने नाम का खुतबा पढ़वाया और जौनपुर पूर्ण रूप से रूपेण दिल्ली से अलग हो जाता है और जौनपुर का राज्य सरकी शाही के नाम से विख्यात हुआ। जौनपुर का राज्य अपने विकास के चरमोत्कर्ष काल में पश्चिम में अलीगढ़ से पूर्व में बक्सर और दरभंगा तथा उत्तर में नेपाल की तराई से लेकर दक्षिण में बुंदेलखंड तक फैला हुआ था। कौन सा? जौनपुर का सरकी राज्य। और आपको बता दूं कि वनडे एग्जाम में तो आप देखिए इनसे कई क्वेश्चंस, कई तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं। और सबसे पहले अगर आप लोग किसी राज्य के बारे में पढ़ते हैं तो उसका संस्थापक कौन था, उसमें महान शासक कौन हुआ, उसका क्षेत्र कहाँ तक फैला हुआ है, उसका अंतिम शासक कौन हुआ, इस तरह के सभी पॉइंटों को आप लोग याद रखा करिएगा। जौनपुर राज्य का दिल्ली के सुल्तानों से सदैव संघर्ष हुआ होता रहा और मुबारक शाह के समय में मोहम्मद तुगलक के वजीर मल्लू ने जौनपुर पर अधिकार करने का प्रयास किया, परंतु वह सफल नहीं हो सका। और चौदह सौ ईस्वी में मुबारक शाह का छोटा भाई इब्राहिम शाह सरकी जौनपुर का सुल्तान बना और इब्राहिम शाह इस वंश का सबसे महान सुल्तान था। उसका भी दिल्ली के सुल्तानों से संघर्ष हुआ और सैयद वंश के शासकों खिज्र खां और मुबारक शाह से उसका संघर्ष भी हुआ। यद्यपि इब्राहिम को मुबारक शाह ने बयाना के निकट परास्त कर दिया, यानी कि हरा दिया, परंतु जौनपुर को वह अधिकार नहीं कर सका। इब्राहिम ने बंगाल व कन्नौज को जीतने की असफल योजना बनाई थी और इब्राहिम कला साहित्य का महान संरक्षक भी था। और उसके समय में आप देखेंगे जौनपुर की सांस्कृतिक ख्याति चारों तरफ फैल गई और जौनपुर भारत का सिराज के नाम से विख्यात हुआ, भारत के भारत का सिरा सिराज। और मैथिली मैथिली के विख्यात कवि विद्यापति ठाकुर और दिल्ली के काजी शहाबुद्दीन इब्राहिम शाह के दरबार में रहते थे। और इब्राहिम शाह के पश्चात आप देखेंगे जौनपुर के सुल्तानों की शक्ति कमजोर पड़ने लगी और इब्राहिम शाह के पश्चात क्रमशः महमूद शाह, मोहम्मद शाह और हुसैन शाह शासक बनते हैं। हुसैन शाह सरकी राज्य का अंतिम सुल्तान था। क्या था? अंतिम सुल्तान था। और इसने ग्वालियर पर आक्रमण किया एवं तिरहुत के विद्रोहों का पर नियंत्रण किया, परंतु दिल्ली के संघर्ष में उसे पराजित होना पड़ा और बहलोल लोदी ने उसे परास्त कर जौनपुर पर अधिकार कर लिया। हुसैन शाह ने जौनपुर पर पुनः अधिकार का प्रयास किया, परंतु सिकंदर लोदी से हार जाता है। और इस प्रकार जौनपुर का सरकी राज्य करीब एक शताब्दी तक कायम रखा। एक शताब्दी तक इनका क्या रहता है? राज्य रहता है। फिर आप देखेंगे कि मध्यकालीन मध्यकालीन भारतीय इतिहास में जौनपुर राज्य का न सिर्फ राजनीतिक बल्कि सांस्कृतिक महत्व भी था। सरकी सुल्तानों ने अपने क्षेत्र में शांति और व्यवस्था एवं व्यवस्था स्थापित की और सांस्कृतिक विकास को प्रश्रय दिया और संरक्षण दिया। तैमूर के आक्रमण के पश्चात अनेक बुद्धिजीवी, साहित्यकार, कलाकार हों दिल्ली छोड़कर राज्य का की तलाश में जौनपुर पहुंचे थे। और उसके बाद आप देखेंगे साहित्य, स्थापत्य, चित्रकला, संगीत कला की पर्याय पर्याप्त प्रगति हुई। सरकी शासकों ने फारसी और अरबी के साथ साथ क्षेत्रीय भाषा को भी संरक्षण दिया और हिंदी के महान कवि मलिक मोहम्मद जायसी जौनपुर दरबार में से समृद्ध थे। हिंदू और इस्लामी स्थापत्य कला शैलियों के मिश्रण से स्थापत्य की एक नई कला शैली विकसित हुई। सरकी सुल्तानों ने धार्मिक सहिष्णुता की नीति भी अपनाई, यानी कि सभी के सभी धर्मों को साथ लेकर चलने की बात। अभी आप देखते हैं हमारा धर्मनिरपेक्ष देश है, यहाँ सभी धर्मों के साथ समान भेदभाव कोई नहीं किया जाता है, समान सबको अधिकार मिले हुए हैं। बंगाल की बात करें तो बंगाल पूर्वी भारत का प्रमुख राज्य था और इसकी पश्चिमी सीमा जौनपुर और पूर्वी सीमा कामरूप से लगी होती थी। बंगाल के शासक आरंभ से ही दिल्ली की अधीनता नाममात्र को मानते थे और केंद्र की शक्ति कमजोर पड़ते ही वे स्वतंत्र बन बैठे और फलता दिल्ली के सुल्तानों को सदैव ही बंगाल पर आक्रमण करना पड़ा। और मोहम्मद बख्तियार खिलजी के वंशज तुगरिल तुगरिल खां के विद्रोह को शांत कर बलबन ने यहाँ अपने पुत्र बुगरा खां को नियुक्त किया था और उसके वंशज बहुत दिनों तक बंगाल पर राज करते रहे, शासन करते रहे। गयासुद्दीन तुगलक ने बंगाल की राजनीतिक अव्यवस्था का लाभ उठाकर नसरुद्दीन को बंगाल में अपना अधीनस्थ शासक नियुक्त किया और उसे सुल्तान की उपाधि और सिक्के जारी करने का अधिकार भी दिया था। एक तरह से आप देखिए कि आप सभी जानते हैं कि मान लीजिए कि किसी परिवार में पांच भाई रहते हैं और आपने देखा होगा कि जब तक बाप जिंदा रहता है, दमदार रहता है, मजबूत रहता है बाप, सभी अधिकार बाप के हाथ में रहते हैं, तब तक वो परिवार जुड़ा रहता है। जैसे ही बाप कमजोर पड़ता है या जाता है, खत्म हो जाता है, उसके बाद देखते हैं आप लोग कि वे स्वतंत्र हो जाते हैं, अलग अलग हो जाते हैं। तो उस समय भी आप देखिए जैसे ही दिल्ली के सुल्तान कमजोर हुए, राजा कमजोर हुए, और उसके बाद जो भी राज्य थे वो अपने अपने स्वतंत्र होने की बात करने लगे। फिर आप देखेंगे मोहम्मद बिन तुगलक के समय में शमसुद्दीन इलियास खान ने 1340 में संपूर्ण बंगाल पर अधिकार कर लिया और इस समय से अकबर के अकबर का, का के काल तक बंगाल स्वतंत्र ही रहा। दिल्ली के सुल्तानों ने यद्यपि बंगाल को अपने नियंत्रण में लाने का प्रयास भी किया, परंतु वे असफल रहे। बंगाल में अनेक शासकों ने शासन किया, परंतु बंगाल में सदैव अशांति व्याप्त रही। इलियास शाही वंश का सबसे महान शासक गयासुद्दीन आजम शाह था। वह एक न्यायप्रिय और विद्वानों का सबका आदर करने वाला सुल्तान था। उसके समय में बंगाल का चीन से व्यापारिक और राजनीतिक संबंध भी बढ़ा और उसने अपना राजदूत चीन भेजा और चीनी दूत भी भारत आया था उस समय, उसी के समय।
और बंगाल में व्याप्त अव्यवस्था का अंत करने का श्रेय अलाउद्दीन हुसैन शाह को जाता है, और जिसने हुसैन शाही वंश की स्थापना की थी। और उसके समय बंगाल की शक्ति और प्रतिष्ठा बढ़ी। सिकंदर लोदी द्वारा बिहार पर अधिकार कर, कर लिए जाने के कारण उसे सिकंदर लोदी से संघर्ष भी करना पड़ा और अंत में दोनों में रक्षात्मक संधि हो गई, समझौता हो गया। हुसैन शाह ने 1518 तक बंगाल पर शासन किया। उसने हिंदुओं के प्रति उदार नीति अपनाई, स्थापत्य कला को बढ़ावा दिया। उसने बड़ी सोना मस्जिद का निर्माण भी कराया था। एक क्वेश्चन से भी पूछ लेता है कई बार, बड़ी सोना मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो ये भी याद रखिए, हुसैन शाह ने। फिर आप देखेंगे हुसैन शाह के पश्चात उसके अठारह पुत्रों में सबसे बड़ा नुसरत सुल, शाह सुल्तान बना और अपनी सुरक्षा के लिए उसने बाबर से संधि कर ली और, और उसके समय आप देखेंगे पूरे बंगाल में शांति बनी रही, कला कौशल तथा साहित्य की प्रगति हुई। तेरह सौ अड़तीस में शेरशाह ने बंगाल पर अधिकार कर लिया और बंगाल में अफगान राज्य स्थापित हुआ। पंद्रह सौ छिहत्तर में अकबर ने इसे मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। किसमें? मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। बंगाल के बंगाल के शासकों ने कला एवं साहित्य में के विकास में अत्यधिक योगदान दिया। बंगाल के दोनों राजवंश वंशों इलियास वंश तथा हुसैन वंश हुसैन वंश ने आप देखेंगे कि कला साहित्य के विकास को भी प्रेरणा दिया, संरक्षण दिया। स्थापत्य कला की एक विशिष्ट शैली का विकास बंगाल में हुआ। इस शैली को आप लोग सुंदर ईंटों का प्रयोग कर भवनों के निर्माण में किया गया, जो हिंदू स्थापत्य कला से प्रभावित थी। और इस समय की प्रमुख इमारतें अगर देखें तो गोंड का हुसैन शाह का मकबरा, छोटी और बड़ी सुनहरी मस्जिद, अदीना मस्जिद इस, इस समय की काफ़ी इमारतें प्रमुख थीं। और इस समय बंगला भाषा एवं साहित्य का भी विकास हुआ। नुसरत शाह ने महाभारत का बंगला संस्करण तैयार करवाया और कीर्तिवास ने बंगला में रामायण तैयार की और मालाधार मालाधर वसु ने श्री कृष्ण विजय की रचना की। बंगाल के सुल्तानों में धार्मिक सहिष्णुता की नीति अपनाई और चैतन्य कृष्ण भक्ति का प्रचार भी यहाँ किया था। फिर आप देखेंगे मालवा की बात होती है। आरंभ में मालवा पर परमार वंशी राजदूत राजपूत राजा राज्य करते थे। यह एक समृद्ध और गुजरात का पड़ोसी और प्रतिद्वंदी राज्य था। नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के बीच पठारी क्षेत्र में स्थित इस राज्य का विशेष सामरिक और आर्थिक महत्व था। अब देखिए जहां से नदियां गुजर रही हैं तो आप समझ जाते हैं कि उस क्षेत्र का प्रभाव बढ़ जाता है। तुर्की विजेताओं की नजर सदैव उस इस राज्य पर बनी रहती थी। सर्वप्रथम इल्तुतमिश ने इस राज्य पर अधिकार का प्रयास किया, किंतु वो सफल नहीं हो सका। तेरह सौ दस में अलाउद्दीन के सेनापति आइन आइन उल मुल्क मुल्तानी ने मालवा के राजा महल महलखदेव हरनद पर विजय प्राप्त की और तेरह सौ दस से आप देखेंगे तेरह सौ अंठानवे तक मालवा पर दिल्ली के सुल्तानों का आधिपत्य बना रहा। तेरह सौ अंठानवे में आप देखेंगे कि तैमूर के आक्रमण से उत्पन्न स्थिति का लाभ उठाकर वहां के सूबेदार दिलावत खां लोदी ने अपनी स्वतंत्रता की घोषणा कर दी, यानी कि आज़ादी की घोषणा कर दी और एक स्वतंत्र सुल्तान की तरह राज्य करने लगा, शासन करने लगा। फिर आप देखेंगे 1406 की बात है, दिलावर खां की मौत के बाद अलग खां होशंग शाह के नाम से गद्दी पर बैठता है और उसने पूरी तरह मालवा को स्वतंत्र कर लिया और सुल्तान की उपाधि भी धारण कर ली। उसके समय में मालवा की राजधानी धार से मांडू ले ले जाई गई। उसने उड़ीसा पर आक्रमण कर वहां से बड़ी मात्रा में धन भी लूटा। होशंग शाह के होशंग शाह के पश्चात तेरह चौदह सौ छत्तीस में महमूद खिलजी ने मालवा में गौरियों का राज्य समाप्त कर खिलजियों का शासन आरंभ किया और महमूद खिलजी इस वंश का एक प्रतापी शासक था। अपने उसने अपनी प्रजा के प्रति उदार नीति अपनाई, हिंदू और मुसलमानों के साथ एक समान व्यवहार किया। उसे भी राजपूत पूताना के राजपूत राज्यों गुजरात बहमनी से संघर्ष करना पड़ा, लड़ाई करनी पड़ी और महमूद खिलजी के बाद मालवा में अव्यवस्था फैल गई। क्या फैल गई? अशांति फैल गई, अव्यवस्था फैल गई। और इस अवस्था अव्यवस्था का अंत इस वंश के अंतिम सुल्तान महमूद द्वितीय ने किया और इस उसे आंतरिक विरोधों का सामना भी करना पड़ा। अपनी सहायता के लिए उसने चंदेरी के शासक मेदिनी राय को अपना प्रमुख सलाहकार बनाया और इससे खिलजी अमीर क्रोध हो उठे और उसे हटाने का षड्यंत्र करने लगे। राज्य में व्याप्त अव्यवस्था के क्रम में महमूद द्वितीय ने गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह के भगोड़े भाई चांद खां को अपने यहाँ शरण दी थी और फलता आप देखेंगे बहादुर शाह ने 1531 में मांडू पर आक्रमण कर महमूद की हत्या कर दी और मालवा पर गुजरात का अधिकार हो गया और खिलजी वंश का राज्य समाप्त हो जाता है। क्या हो जाता है? समाप्त हो जाता है। फिर आप देखें गुजरात की बात कर लेते हैं। गुजरात राज्य पश्चिमी तट पर स्थित एक समृद्ध राज्य था और चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी में यह राज्य उत्तर में राजस्थान में सिरोही और भीनमाल से दक्षिण में दक्कन तक और पूर्व में मालवा की सीमा से पश्चिम में समुद्र पश्चिम में समुद्र और कच्छ रन तक फैला हुआ था और इसकी समृद्धि से तुर्की आक्रमणकारी सदैव इसकी तरफ आकृष्ट होते थे। और महमूद गजनवी ने गुजरात पर चढ़ाई कर सोमनाथ के विख्यात मंदिर को लूटा था। और आप देखिए कि उस समय जो भी आक्रमणकारी थे उनका मेन उद्देश्य आप देखिए कि अपने धर्म का प्रचार करना और आप देख धन लूटना था। आप कहते हैं ना सोने की चिड़िया थी, तो इसी तरह से तो धीरे धीरे सोने को चिड़िया को लूटा गया और फाइनल अंतिम बार आप देखते हैं कि अंग्रेजों ने भी लूट के लिए गए। फिर आप देखेंगे बारह सौ संतानवे में अलाउद्दीन ने गुजरात को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया और गुजरात दिल्ली के सुल्तानों के अधीन तैमूर के आक्रमण तक बना रहा। चौदह सौ एक में ततार खान ने गुजरात को दिल्ली सल्तनत से स्वतंत्र कर लिया और थोड़ी समय तक की ही गद्दी पर बना रहा रह सका। चौदह सौ सात में आप देखेंगे जफर खां मुजफ्फर शाह के नाम से गद्दी पर बैठता है और उसने मालवा पर अधिकार कर लिया और चौदह सौ ग्यारह में अलग खां अहमद शाह के नाम से गद्दी पर बैठता है। उसने तीस वर्षों तक सुदृढ़ता से शासन किया और उसने संपूर्ण संपूर्ण गुजरात में शांति व्यवस्था स्थापित की। गुजरात की नई राजधानी अहमदाबाद उसी ने उसी ने बनवाई थी। उसने जूनागढ़ पर विजय प्राप्त की और मालवा, असीरगढ़, राजपूताना के राज्यों पर भी इसने अधिकार कर लिया था। क्या कर लिया था? अधिकार कर लिया था। अहमद शाह के पश्चात आप देखेंगे गुजरात गुजरात के दुर्बल शासकों के समय में पुनः राजनीतिक अव्यवस्था फैल गई। यानी कि आप सभी जानते हैं कि कमजोर शासक हो जाएंगे तो आप सभी को मालूम है कि राजनीति में अशांति फैलना, अव्यवस्था फैलना लाजमी बात हो जाती है। इस स्थिति को समाप्त करने का श्रेय महमूद बेगड़ा को दिया जाता है। ये आप देखेंगे चौदह सौ उनसठ से पंद्रह सौ ग्यारह तक रहता है। उसने लंबे समय तक शासन किया। वह एक वीर योद्धा और कुशल प्रशासक भी था। उसने बहमनी राज्य की मालवा के विरुद्ध सहायता की और द्वारका के समुद्री डाकुओं का आतंक समाप्त किया। उसे पुर्तगालियों ने भी से भी संघर्ष करना पड़ा और समकालीन यूरोपीय यात्रियों में इतालवी यात्री बार्थेमा उसकी प्रशंसा भी करता है। महमूद बेगड़ा गुजरात का अंतिम महान सुल्तान था। 1526 में बहादुर शाह गद्दी पर बैठता है और उसने मालवा पर अधिकार कर लिया और चित्तौड़ पर भी उसने आक्रमण किया और हुमायूं ने बहादुर शाह को पराजित कर गुजरात से भागने पर मजबूर भी मजबूर कर दिया, परंतु उसे पुनः गुजरात पर अधिकार कर लिया था उसने। और पंद्रह में पुर्तगालियों द्वारा उसकी हत्या कर दी और बहादुर शाह की मृत्यु के साथ ही गुजरात के स्वतंत्र राज्य का पतन हो जाता है और पंद्रह सौ बहत्तर में अकबर ने इसे मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। फिर आप देखें कश्मीर की बात होती है और ये बात है तेरह सौ एक की कि सुहादेव ने कश्मीर में सुदृढ़ हिंदू राजवंश की स्थापना की। लोहार वंश के अंतिम दिनों में कश्मीर एक भूतपूर्व मंत्री शाह मिर्जा शाहमीर ने तेरह सौ उनतालीस में वहां मुस्लिम सत्ता शाहमीर वंश की स्थापना की और गद्दी पर बैठने के पश्चात उसने शमसुद्दीन की उपाधि धारण की। शाहमीर ने न्याय और निष्पक्षता के आधार पर शासन करना प्रारंभ किया और उसने कश्मीर में सामंतवादी व्यवस्था को समाप्त कर के अपने निष्ठावान हिंदू और मुसलमान सेना नायकों को इक्ताएं आवंटित की और इस प्रकार तुर्की शासन व्यवस्था को विचलित किया इसने। इसके बाद आप देखेंगे उसके पश्चात पश्चातवर्ती शासकों के समय में कश्मीर में शांति सुव्यवस्था कायम रही। तैमूर के आक्रमण तैमूर के आक्रमण के समय कश्मीर का शासक सिकंदर था। कौन? सिकंदर था और उसने तैमूर के आक्रमण से कश्मीर की रक्षा की। सिकंदर के शासनकाल में प्रसिद्ध ईरानी सूफी संत सैयद अली हमदानी का पुत्र सैयद मोहम्मद हमदानी कश्मीर आया था और सुल्तान ने उसके लिए खानकाह का निर्माण भी कराया था। सिकंदर ने कश्मीर में सती प्रथा पर रोक लगाई थी। वह एक धर्मांध शासक था। उसने सुहा भट्ट नामक एक ब्राह्मण को अपना प्रधान सेनापति और मुख्य परामर्शदाता नियुक्त किया था। बाद में सुहा भट्ट ने इस्लाम धर्म ग्रहण कर लिया था। सिकंदर ने गैर मुसलमानों पर अनेक अत्याचार भी किए थे और उससे इसके समय में मंदिर नष्ट किए गए और सोने चांदी सोने चांदी की आप देखेंगे तो मूर्तियां शाही टकसाल में गलाकर सिक्कों में परिवर्तित कर दी गईं। जैनुअल अबीदीन कश्मीर का सबसे विख्यात सुल्तान था। वह 1417 में सुल्तान बनता है। उसने संपूर्ण कश्मीर में कश्मीर में शांति व्यवस्था स्थापित की और प्रशासनिक व्यवस्था में परिवर्तन भी हुए और आर्थिक व्यवस्था सुदृढ़ की गई और उसने धार्मिक सहिष्णुता की नीति अपनाई। कश्मीर के निर्वाचित ब्राह्मणों को वापस बुलाया, जजिया समाप्त किया, मंदिरों के निर्माण की अनुमति प्रदान की और कश्मीर लोगों ने उसे बुढ़ शाह, महान शासक की उपाधि से सम्मानित किया था। और उसकी उदार नीतियों के कारण उसे आप सभी को बता दूं कि उस कश्मीर का अकबर भी कहा जाता है। तो ये जरूर याद रखिएगा, क्या जो जैनुअल अबीदीन था इसे कश्मीर का अकबर भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी पूछ लेता है कई बार। मूल नियंत्रण व्यवस्था के कारण कश्मीर का अलाउद्दीन खिलजी भी कहा जाता है। और उसने गौ हत्या पर प्रतिबंध लगाया था और इन कार्यों से उसे हिंदुओं का समर्थन भी प्राप्त हुआ था। वह लंबे समय तक शासन करता रहा और उसके समय में कश्मीर की सांस्कृतिक सांस्कृतिक प्रगति भी हुई। उसने मुस्लिम हिंदू दोनों संस्कृतियों के विकास को प्रोत्साहन किया और उसने कृषि के विस्तार के लिए नहरों की व्यवस्था की, मूल वृद्धि पर नियंत्रण स्थापित किया था। आज देखिए आपकी सरकारें जो काम नहीं कर पाती हैं उस समय आप सोचिए कि राजाओं ने काम कर दिखाया। जो महंगाई पर आज देखते हैं आप लोग सरकारें चुप रहती हैं, तो इसने महंगाई मूल वृद्धि पर भी नियंत्रण स्थापित किया। जैनुअल जैनुल अबीदीन ने मातृभाषा में शिक्षा व्यवस्था शिक्षा की व्यवस्था की और उसके समय में महाभारत, दस अवतार, राजतरंगिणी का फारसी अनुवाद भी तैयार किया गया। उत्तम सोम पंडित ने कश्मीर भाषा में कश्मीरी भाषा में कश्मीर का इतिहास भी लिखा। जैन विकास और जैन विलास नामक ग्रंथ भी इसी समय लिखे गए। वह स्वयं कश्मीरी, फारसी और संस्कृत अरबी का विद्वान अरबी भाषाओं का विद्वान था। कुतुब उपनाम से फारसी में कविताएं भी लिखता था। ग्वालियर के राजा ने उसके संगीत प्रेम के विषय में सुनकर उसे दो दुर्लभ संस्कृत संगीत ग्रंथ भी भेजे थे। उसने वुलर झील में जैनालंका नामक द्वीप का निर्माण भी करवाया था। पत्थर तराशने, साल बुनने, बंदूक बनाने और आतिशबाजी की कला भी इस समय विकसित हुई। और चौदह सौ सड़सठ में आज देखेंगे जैनुल अबीदीन की मृत्यु हो गई और उसके पश्चात कश्मीर की शक्ति छीन कमजोर पड़ने लगी। आयोग एवं निर्मल उत्तराधिकारियों के शासनकाल में कश्मीर की स्थिति बिगड़ गई और फलस्वरूप मिर्जा हैदर दुगलक दुगलत ने कश्मीर पर अधिकार कर लिया। और आप देखेंगे पंद्रह सौ छियासी में अकबर ने कश्मीर को अपने साम्राज्य में मिला लिया। फिर आप देखेंगे राजपूताना राज्य के बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा। राजपूताना में अनेक शक्तिशाली अनेक शक्तिशाली राज्यों का उदय हुआ, जिन्होंने दिल्ली से अनवरत संघर्ष करते हुए अपना प्रभाव क्षेत्र विस्तृत किया, यानी कि विस्तार किया। चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी के राजपूत राजवंशों में आप देखेंगे मेवाड़, मारवाड़, आमेर के राज्य प्रमुख थे। सबसे पहले बात करते हैं मेवाड़, जिसे आधुनिक उदयपुर का क्षेत्र आता है। राजपूताना का सबसे अधिक शक्तिशाली और एवं महत्वपूर्ण राज्य मेवाड़ का था। मेवाड़ पर सिसोदिया वंश का शासन था। अलाउद्दीन खिलजी ने 1303 में मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़ पर अधिकार कर लिया। खिज्र खां को यहाँ का शासक नियुक्त किया दिया। चित्तौड़ का नाम बदलकर खिज्जाबाद इसने रख दिया था, परंतु खिज्र खां अधिक समय तक चित्तौड़ पर अधिकार नहीं रखा सका। राजपूतों के विरोध के कारण उसे चित्तौड़ छोड़ना पड़ा और बाध्य होकर आप देखेंगे अलाउद्दीन ने माल मालदेव नामक राजपूत सरकार को वहाँ का अपना प्रतिनिधि शासक नियुक्त किया। अलाउद्दीन अलाउद्दीन के पश्चात हमीर देव ने पुनः मेवाड़ की स्वतंत्रता की घोषणा कर दी। मेवाड़ ने से तुर्की आधिपत्य समाप्त कर दिया गया और हमीर के उत्तराधिकारियों के समय में यद्यपि मेवाड़ की शक्ति कमजोर हुई, यानी कि छीन हुई, और यद्यपि तुर्क इस पर पुनः अधिकार नहीं कर सके। राणा कुंभा के बारे में आप लोगों ने जरूर सुना होगा। राणा कुंभा 1433 में मेवाड़ का शासक बनते हैं और उसने मेवाड़ की शक्ति एवं प्रतिष्ठा पुनर्स्थापित की। उसने मालवा और गुजरात के शासकों से युद्ध भी किया। मालवा के सुल्तान महमूद खिलजी पर विजय प्राप्त कर चित्तौड़ में विजय स्तंभ स्थापित किया था। तो याद रखिए, राणा कुंभा से संबंधित है विजय स्तंभ। मेवाड़ का सबसे प्रतापी शासक राणा सांगा हुआ, हुआ और बाबर की सहायता से वह अफगानों की सत्ता समाप्त करना चाहता था, परंतु बाबर ने उसे खानवा के युद्ध में परास्त कर उसकी शक्ति नष्ट कर दी। मेवाड़ के शासकों ने शासकों ने अकबर को भी परेशान किया था और जहांगीर के समय में अमर सिंह ने मुगलों की अधीनता स्वीकार कर ली थी। मारवाड़ में आधुनिक जोधपुर आप लोग देखेंगे। मारवाड़ शासकों मारवाड़ के राठौर प्राचीन राष्ट्रकूटों के वंशज थे और निकट के मुसल निकट के मुसलमान और राजपूत शासकों से युद्ध करते हुए चुंद तेरह सौ चौरानवे से चौदह सौ इक्कीस तक ने आधुनिक मारवाड़ राज्य की नींव डाली और आप देखेंगे जोधपुर को अपनी राजधानी बनाया। चुंद ने अपनी पुत्री का विवाह मेवाड़ के वृद्ध शासक लखा से करके अपने प्रभाव में वृद्धि की। और आज भी आप देखते हैं कि हमारे राजनेताओं एक अपनी बेटी का अपने बेटे से या बेटा का कहीं और राजनीतिक घराने में शादियां करते रहते हैं, तो इन्होंने भी उसी तरह का काम अपनाया। चुंद का सबसे बड़ा पुत्र रणमल था, परंतु वह अपने पिता की आज्ञा से अपने राज्य को छोड़कर मेवाड़ चला गया। और चुंद के पश्चात कान्हा और कान्हा के पश्चात आप देखेंगे सत्ता मारवाड़ का शासक बना और रणमल ने सत्ता को हटाकर मारवाड़ पर अधिकार कर लिया। और रणमल ने राणा कुंभा की उनके आरंभिक वर्षों में बहुत सहायता की, परंतु मेवाड़ के सरदारों ने उसका वध कर दिया और उस समय से मेवाड़ और मारवाड़ में शत्रुता प्रारंभ हो गई, दुश्मनी प्रारंभ हो गई। फिर आप देखें कि रणमल के पुत्र जोधा को मेवाड़ में से संघर्ष करना पड़ा और बाद में मालवा और गुजरात के शासकों से युद्ध करते हुए राणा कुंभा ने जोधा से समझौता कर लिया और जोधा ने मारवाड़ पर अधिकार कर लिया।
और जोधा के अंतिम काल अंतिम काल में उसके पुत्रों में ने अर्ध स्वतंत्र राज्य स्थापित कर लिया और जोधा के पुत्र बीका ने बीकानेर में अपने स्वतंत्र राज्य की स्थापना की और मेवाड़ के पतन के पश्चात मारवाड़ की को प्रगति का अवसर प्राप्त हुआ। वह और वह राजपूतों, राजपूताना का प्रमुख राज्य बन जाता है। शेरशाह के समय में मारवाड़ का शासक मालदेव था और अकबर के समय मारवाड़ में ने मुगलों की अधीनता स्वीकार कर ली थी। एक आमेर आप लोग सुनते हैं। आमेर का राज्य भी एक शक्तिशाली राज्य ही था। यहाँ कछवाहा राजपूत राज्य किया करते थे। आरंभ में, शुरुआत में यह मेवाड़ का अधीनस्थ राज्य था, परंतु आप देखेंगे चौदहवीं शताब्दी से इसका राजनीतिक महत्व बढ़ गया और आमेर का सबसे अधिक प्रसिद्ध शासक था भारमल। भारमल पहला राजपूत शासक था जिसने स्वेच्छा से अकबर की अधीनता स्वीकार की और अपनी पुत्री हरखाबाई का विवाह भी उससे किया। फिर आप लोग उड़ीसा के बारे में सुनते हैं। उड़ीसा के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक अनंत वर्मन था। कौन था? अनंत वर्मन था। और ग्यारहवीं शताब्दी में, ग्यारहवीं शताब्दी में इस राज्य की स्थापना हुई, परंतु उड़ीसा का राजनीतिक महत्व कपिल कपिलिंद के समय में बढ़ने लगा। उसने विजयनगर और बहमनी राज्यों से संघर्ष कर अपनी शक्ति का विस्तार किया, परंतु उसने उसके दुर्बल उत्तराधिकारियों और पुरुषोत्तम और प्रतापरुद्र के समय में उड़ीसा की शक्ति घटने लगी। उड़ीसा के अनेक भागों, उड़ीसा के अनेक भागों पर विजय पर विजयनगर साम्राज्य का आधिपत्य स्थापित हो गया। और आप देखेंगे पंद्रह सौ इकतालीस में भोई राजवंश का शासन उड़ीसा में आरंभ हुआ। इस वंश के शासकों के समय में उड़ीसा में मुसलमानों का प्रभाव पड़ता है और उड़ीसा पर अफगानों का प्रभुत्व स्थापित हो गया। और सोलहवीं शताब्दी के अंतिम चरण में अकबर ने अफगान नेता कुतलू खां को पराजित कर उड़ीसा को मुगल साम्राज्य में मिला लिया। फिर आप देखेंगे कामरूप की बात होती है। कामरूप असम या कामत राज्य का उदय तेरहवीं शताब्दी में ब्रह्मपुत्र की घाटी में हुआ। पंद्रहवीं शताब्दी में कामरूप पर रवेतों का आधिपत्य था और इन लोगों ने कामतपुर में अपनी राजधानी स्थापित की और कूच वंश के समय में कामरूप का राज्य दो भागों में बट गया। एक कूच बिहार था, एक कूच हाजो था और इसने राज्य की स्थिति कमजोर हो गई और अब कामरूप के पश्चिमी भाग पर मुसलमानों और पूर्वी भाग पर अहोमों ने अधिकार कर लिया था और धीरे धीरे अहोमों ने संपूर्ण कामरूप पर अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया, अधिकार स्थापित कर लिया। फिर आप देखेंगे दक्षिणी राज्य, देखें उत्तर भारत की ही तरह आप देखें दक्षिण भारत में भी चौदहवीं और पंद्रहवीं शताब्दी में अनेक स्वतंत्र राज्यों का उदय होता है और इनमें सबसे अधिक शक्तिशाली बहमनी और विजयनगर के राज्य थे। बहमनी और विजयनगर के राज्यों से आपकी परीक्षा में भी क्वेश्चन आते हैं।
इन राज्यों में धीरे धीरे अपनी शक्ति का विस्तार कर दो शक्तिशाली साम्राज्यों की स्थापना की और कालांतर में बहमनी साम्राज्य के अवशेषों पर पांच इस्लामी राज्यों बीजापुर, अहमदनगर, बरार, बीदर, गोलकुंडा का उदय होता है। इन राज्यों ने प्रशासनिक एवं सांस्कृतिक क्षेत्र में भी नए कीर्तिमान स्थापित किए थे। खानदेश खानदेश के स्वतंत्र राज्य की स्थापना फिरोज तुगलक की मौत के पश्चात सूबेदार मलिक रजा, राजा ने की थी और ताप्ती नदी की घाटी में स्थित खानदेश राज्य कभी भी बहुत शक्तिशाली राज्य ना बन सका और निकट के बहमनी राज्य से निरंतर उसका संघर्ष, लड़ाई होती रही और समय समय पर उसे मालवा और गुजरात के शासकों की सहायता लेनी पड़ी और अधिकांश समय खानदेश के शासकों ने गुजरात के शासकों की अधीनता को स्वीकार किया और जिनसे उसके वैवाहिक संबंध थे। और आप देखेंगे 1601 में मुगल बादशाह अकबर ने उसे मुगल साम्राज्य में भी मिला लिया था। बहमनी की बात होती है। मोहम्मद बिन तुगलक के समय में दक्षिण भारत के अधिकतर भाग पर दिल्ली सल्तनत का आधिपत्य था, परंतु मोहम्मद तुगलक की नीतियों नीतियों ने विघटनकारी तत्वों को भी बढ़ावा दिया और उसने सादी नामक पदाधिकारियों को राजस्व वसूली का एक का एवं सैनिक अधिकार प्रदान किया और उसके बाद आप देखेंगे इन्हीं के हाथों में सारी सत्ता भी केंद्रित हो पाई। और मोहम्मद तुगलक के शासन शासन के उत्तरार्ध में जब सर्वत्र विद्रोह होने लगे तब इन सादियों ने सादियों ने भी अपनी शक्ति अपनी शक्ति संयोजित कर विद्रोह कर दिया और इन विद्रोहियों का नेतृत्व इस्माइल और हसन गंगू जफर खान ने किया था और दौलताबाद पर विद्रोहियों ने अधिकार कर लिया। और 1346 में आप देखेंगे जनता और इस्माइल के अनुरोध पर हसन गंगू ने अलाउद्दीन हसन बहमनी बहमन शाही की उपाधि धारण की और बहमनी के स्वतंत्र राज्य की स्थापना के लिए क्या कर ली, स्थापना कर ली। बहमन शाह बहमनी राज्य का वास्तविक संस्थापक माना जाता है और अपनी सैनिक एवं प्रशासनिक क्षमता के आधार पर उसने नवगठित राज्य की स्थिति सुदृढ़ की और तुगलकों की सेना को परास्त कर उसने कुट्टगिरी, कल्याण, बीदर पर भी अपना आधिपत्य यानी कि अधिकार स्थापित किया। उसने गुलबर्गा के विद्रोह का दमन किया, दाबुल बंदरगाह को जीता। उसने अपनी प्रजा के साथ उदारता पूर्व व्यवहार भी किया, हिंदुओं पर भी हिंदुओं पर से जजिया वापस ले लिया। अलाउद्दीन के पश्चात उसका पुत्र मोहम्मद शाह प्रथम तेरह सौ अंठावन में सुल्तान बनता है। उसके शासन का अधिकांश समय तेलंगाना के शासक काय और काया कापय कापय नायक और उसके पुत्र विनायक देव तथा विजयनगर साम्राज्य से युद्ध करने में बीता। तेलंगाना पर आक्रमण कर उससे उसने गोलकुंडा छीन लिया और विजयनगर के बुक्का को परास्त किया इसने। और उसके समय में संपूर्ण बहमनी राज्य चार तरफा तरफों या अतरफों राफों सूबों में विभक्त किया गया, दौलताबाद, बरार, बीदर, गुलबर्गा। और इसी समय बारूद का प्रारंभ आरंभ होता है। जो बारूद आप लोग देखते हैं और इसी की बात हो रही है।
मोहम्मद शाह प्रथम की मृत्यु एवं तेरह सौ संतानवे में तजाउद्दीन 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 फिरोज के गद्दी संभालने के बीच के काल में राज्य की शक्ति कमजोर पड़ गई और दक्षिण में विदेशियों, आफाकियों और उत्तर से दक्षिण भारत आने वाले दक्षिणियों, गरीबों गरीबों नहीं गरीबों के मध्य अपना अपना प्रभाव जमाने के लिए संघर्ष चलता रहा। गद्दी पर बैठते ही तजाउद्दीन ने आफाकियों और गरीबों की दलगत राजनीति से उभरकर हिंदुओं को पैसा देना आरंभ किया और राजनीतिक षड्यंत्रों एवं कुछ कुचक्रों के कारण उसके अंतिम दिन कष्टकारी रहे। चौदह सौ बाईस में अहमद शाह प्रथम सुल्तान बना। उसने सबसे पहले साम्राज्य की राजधानी गुलबर्गा से बीदर स्थानांतरित की। इसके समय में दरबार में अफाकियों का प्रभाव बढ़ने लगा और फलता दलगत राजनीति पुनः उभर के सामने आई और उसने मसूर माहूर का विद्रोह शांत किया, मालवा की सेना को पराजित भी किया, परंतु उसे गुजरात से संधि करनी पड़ी। किससे? गुजरात से संधि करनी पड़ी। फिर आप देखेंगे अलाउद्दीन खिलजी नहीं, अलाउद्दीन अहमद शाह द्वितीय के काल में राज्य की स्थिति खराब हो गई और बहमनी साम्राज्य को चारों ओर से आक्रमणों का सामना करना पड़ा। क्या करना पड़ा? सामना करना पड़ा। और फिर आप देखेंगे कि अहमद शाह द्वितीय की मृत्यु के पश्चात क्रमशः हुमायूं, अल्पवयस्क निजामुद्दीन शासक बने और इस स्थिति का लाभ उठाकर उड़ीसा और मालवा के शासकों ने आक्रमण कर दिया और प्रशासन परिषद के प्रमुख सदस्य महमूद गवा ने गुजरात के शासक की सहायता से मालवा का मालवा का आक्रमण विफल कर दिया और चौदह सौ तिरसठ में नाबालिग शमसुद्दीन मोहम्मद शाह के नाम से सुल्तान बना और महमूद गवा को वजीर बनाया गया और ख्वाजा जहां की उपाधि दी गई। क्या दी गई? उपाधि दी गई। फिर आप देखेंगे कि महमूद गवा ने अपनी प्रतिभा के बल पर बहमनी राज्य की शक्ति और प्रतिष्ठा को पुनः स्थापित किया और उसने उसने बहमनी साम्राज्य का विस्तार कोरोमंडल तट से अरब सागर महासागर तक स्थापित कर दिया। उसने कोंकण के हिंदू विरोधियों का दमन किया, संग संगमेश्वर के राजा को अधीनता स्वीकार करवाई, मालवा को परास्त किया इसने, राजमुंद्री पर अधिकार कर लिया, उड़ीसा के शासकों से अनवरत युद्ध किया इसने। उसने दरबार की दलबंदी पर अंकुश लगाया और प्रशासनिक सुधार भी किया। महमूद गवा ने सांस्कृतिक विकास को भी प्रोत्साहन दिया। उसने शिक्षा के विकास के लिए बीदर में एक महाविद्यालय भी की स्थापना करवाई। उसने ईरान, इराक, मिस्र, तुर्की के सुल्तानों के साथ राजनीतिक और सांस्कृतिक संबंध भी कायम किए, यानी कि संबंध भी इसने बनाए। उसके बाद आप देखिए महमूद गवा के बढ़ते प्रभाव से उसके विरोधी आशंकित हो उठे और उन लोगों ने सुल्तान को अपने प्रभाव में लेकर उसे मृत्युदंड दिलवा दिया और एक वर्ष के अंदर ही सुल्तान की मृत्यु हो गई और मोहम्मद शाह के निर्मल उत्तराधिकारी साम्राज्य की सुरक्षा नहीं कर पाए और प्रांतीय अधिकारी स्वतंत्र होने का उपाय करने लगे। राज्य पर वस्तुतः बीदर के कोतवाल का आधिपत्य स्थापित हो गया और 1526 में नाममात्र के सुल्तान की मृत्यु के साथ ही बहमनी साम्राज्य समाप्त हो जाता है और इसके अवशेषों पर दक्षिण में पांच स्वतंत्र राज्यों का उदय होता है। कितने? पांच स्वतंत्र राज्यों का उदय होता है। इसमें आप देखेंगे कि आपका बरार, क्या बरार, इसमें बरार में आप देखेंगे बहमनी साम्राज्य में से सबसे पहले अलग होने वाला क्षेत्र बरार था, जिसे हिंदू धर्म से इस्लाम में परिवर्तित फतेहुल्लाह इमाद शाह ने चौदह सौ चौरासी में स्वतंत्र घोषित करके इमा, इमाद शाही वंश की स्थापना की थी। यह राज्य अधिक समय तक अपना स्वतंत्र अस्तित्व बनाए नहीं रख सका और पंद्रह सौ चौहत्तर में इस पर अहमदनगर ने अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया। क्या कर लिया? स्थापित कर लिया। उसके बाद आप देखेंगे कि बीजापुर, बीजापुर के सूबेदार यूसुफ आदिल खान ने चौदह सौ नवासी से नब्बे में बीजापुर को स्वतंत्र घोषित करके आदिल शाह वंश की स्थापना की और आदिल शाह सुल्तान स्वयं को तुर्की के आटोमन राजवंश का वंशज मानते थे और आदिल खां धार्मिक रूप से सहिष्णु था, परंतु उसने सिया धर्म को संरक्षण दिया। वह कला और साहित्य का भी महान संरक्षक था। आदिल खां के पश्चात इब्राहिम आदिल शाह बीजापुर का पहला सुल्तान था और जिसने शाह का की उपाधि धारण की और फारसी के स्थान पर हिंदवी दक्कनी उर्दू को राजभाषा बनाता है। उसने धार्मिक सहिष्णुता की नीति का पालन करते हुए हिंदुओं को अनेक महत्वपूर्ण पदों पर नियुक्त किया, यानी कि हिंदुओं के साथ कोई भेदभाव ज्यादा नहीं किया। इब्राहिम के बाद उसका पुत्र अली आदिल शाह सुल्तान बनता है। उसका विवाह अहमदनगर की हुसैन निजाम शाह की पुत्री चांद बीबी से होता है और इसे सूफी के रूप में भी जाना जाता है। और अली के पश्चात इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय शासक बनता है, जो एक महान विद्या प्रेमी और विद्या का संरक्षक भी था। उसकी प्रजा उसे उदार दृष्टिकोण के कारण जगत गुरु की उपाधि से संबोधित करती थी। गरीबों की सहायता करने के करने के कारण उसे अवला बाबा यानी कि निर्धनों का मित्र भी कहा जाता था। इसके काल में चांद बीबी वास्तविक शासिका बनी रही। इब्राहिम ने हिंदी गीत संग्रह किताब ए नौरस का नौरस की रचना की और उसी के शासनकाल में फरिश्ता ने तारीख के फरिश्ता की रचना की और 1646 में बीजापुर का स्वतंत्र अस्तित्व समाप्त हो गया और औरंगजेब ने इसे मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। ये राज्य है, इनके राजवंश हो गया, संस्थापक हो गया। देखिए राज्य राजधानी इनकी याद रखिए, राजवंश याद रखिए और संस्थापक, क्योंकि इनसे भी क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं में पूछ लेता है। क्या कर लेता है? पूछ लेता है कई बार आपका। जैसे खानदेश, इसका राजधानी बुरहानपुर, फारूकी वंश, मलिक रजा यहाँ का संस्थापक था। बरार एलिचपुर इसकी राजधानी, इमाद शाही वंश, फतेह उल्ला इमाद शाह इसका संस्थापक था। बीजापुर नौरसपुर इसकी राजधानी। आदिल शाही वंश यूसुफ आदिल खां इसका संस्थापक था। अहमदनगर जुन्नार और अहमदनगर खिड़की इसकी राजधानी थी। निजाम शाही वंश था मलिक अहमद इसका संस्थापक था। गोलकुंडा, गोलकुंडा इसकी राजधानी थी। कुतुब शाही वंश और कुल, कुली शाह ने इसकी संस्थापक था। बीदर, बीदर इसकी राजधानी थी। बरीद शाही इसका क्या था, राजवंश था। अमीर अली बरीद ने इसकी स्थापना की थी। अहमदनगर की अगर बात करें, अहमदनगर का संस्थापक मलिक, मलिक अहमद, क्या मलिक अहमद था, जिसने 1490 में स्वयं को स्वतंत्र घोषित करके निजाम शाही वंश की स्थापना की थी। और मलिक अहमद ने 1490 में अहमदनगर की स्थापना की और जुन्नार से अपनी राजधानी वहां स्थानांतरित की। मलिक अहमद के बाद उसका नाबालिग पुत्र निजाम शाह शासक बना और इसके समय में आप देखेंगे 1525 में बीजापुर की आदिल शाह, गोलकुंडा के इब्राहिम कुतुब शाह और विजयनगर के राम राय की संयुक्त सेनाओं ने अहमदनगर पर आक्रमण कर दिया। और इस सैनिक मोर्चे का निर्माता निर्माता राम राय था। और इन संयुक्त सेनाओं ने अहमदनगर के निवासियों और विशेष रूप से मुसलमानों को बुरी तरह लूटा। हुसैन निजाम शाही की मृत्यु और मलिक अंबर के उदय तक अहमदनगर अव्यवस्था का शिकार रहा। और मलिक अंबर मूलतः एक अबीसीनियाई दास था और जिसे तीन बार दासता से मुक्त किया जा चुका था। और उसने मुर्तजा द्वितीय को सुल्तान घोषित कर किया और स्वयं अहमदनगर की कमाल संभाली इसने और उसने मुगलों के सम्मुख चुनौती प्रस्तुत की। मलिक अंबर अहमदनगर को केंद्र बनाकर छापामार युद्ध प्रणाली के द्वारा मुगल प्रदेशों पर बार बार आक्रमण करता रहा और मुगलों के विरुद्ध उसका यह प्रतिशोध काफी लंबे समय तक चलता रहा। किंतु 1617 और तथा 1621 में वह मुगल शाहजादा खुर्रम के हाथों पराजित हुआ। मलिक अंबर ने दक्षिण में टोडरमल की भूमि व्यवस्था के आधार पर रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू की थी। भूमि को ठेके पर देने का की प्रथा को समाप्त कर दिया इसने और 1633 में शाहजहां ने अहमदनगर को मुगल साम्राज्य में मिला लिया। किसमें? मुगल साम्राज्य में। बीदर, अमीर अली बरीद ने बीदर को स्वतंत्र घोषित करके बरीद शाही वंश की स्थापना की। अमीर अली बरीद को दक्कन की लोमड़ी भी कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा। किसे? अमीर अली बरीद को दक्कन की लोमड़ी कहा जाता है। यह राज्य अधिक समय तक स्वतंत्र नहीं रख सका। 1618-19 में इसे राज्य को बीजापुर ने हड़प लिया था। गोलकुंडा की बात होती है। गोलकुंडा का मुस्लिम राज्य वारंगल के पुराने हिंदू राज्यों के खंडरों पर कायम हुआ। गोलकुंडा के कुतुब शाही वंश का संस्थापक कुली शाह था। उसने 1512 या 1518 में अपनी स्वतंत्रता घोषित की। कुली शाह के बाद इब्राहिम शासक बना, जो एक सुसंस्कृत व्यक्ति, प्रसिद्ध भाषाविद और अपने साम्राज्य के हिंदुओं और मुसलमानों दोनों में बड़ा लोकप्रिय था।
गोलकुंडा के सुल्तानों में इब्राहिम पहला शासक था जिसने कुतुब शाही की कुतुब शाही की उपाधि धारण की थी। वह दक्कन राज्यों द्वारा विजयनगर के विरुद्ध गठित संयुक्त सेना सैनिक मोर्चों में भी शामिल हुआ। इब्राहिम के बाद, के बाद मोहम्मद कुली सुल्तान बना, जिसने हैदराबाद नगर की स्थापना की थी। उसने उर्दू और तेलुगु को समान रूप से संरक्षण भी प्रदान किया था। दक्कनी उर्दू में काव्य संग्रह दीवान की रचना है। सोलह सौ सतासी में आप देखेंगे औरंगजेब ने इस राज्य पर अधिकार कर उसे मुगल साम्राज्य में मिला लिया और गोलकुंडा साहित्यकारों का बौद्धिक क्रीड़ा स्थल था और अकबर का समकालीन सुल्तान मोहम्मद कुली कुतुब शाह साहित्य एवं स्थापत्य कला में विशेष रुचि रखता था। वह पहला व्यक्ति था जिसने काव्य में धर्मनिरपेक्ष विषयों का समावेश किया। उसे दक्कन उर्दू काव्य का जन्मदाता भी कहते हैं। किसका? दक्कनी उर्दू काव्य का। गोलकुंडा हीरों का प्रसिद्ध बाजार था और मछली पट्टनम इस राज्य का प्रसिद्ध बंदरगाह था। तो आप देखिए कि हमारे देश में सोने की खाने भी हुआ करते थे, लेकिन सब लूट ले गए। और आप देखिए सोना तो हमारे देश में महिलाओं के लिए बड़ा लोकप्रिय धातु है एक तरह से। आप देखिए कुछ प्रिय हो उन्हें ना हो, लेकिन सोना बड़ा प्रिय रहता है। अब हम लोग विजयनगर साम्राज्य के बारे में बात कर लेते हैं। और आप सभी जानते हैं कि इससे भी विजयनगर साम्राज्य से भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते हैं, हमेशा आते रहते हैं। तो दक्षिण भारत में दूसरा प्रभावशाली राज्य था विजयनगर, और इस राज्य ने दो शताब्दियों से भी अधिक समय तक दक्षिण भारतीय राजनीति पर अपना प्रभाव जमाए रखा। और इस राज्य की स्थापना मोहम्मद बिन तुगलक के काल में हुई थी। मोहम्मद बिन तुगलक के राज्य काल में फैली अव्यवस्था का लाभ उठाकर दो भाइयों, एक का नाम था हरिहर और दूसरा का नाम था बुक्का, इन दोनों ने इस राज्य की स्थापना की थी। ये दोनों भाई होयसल काकतियों के यहाँ नौकरी किया करते थे। काम्पिल पर जब मोहम्मद बिन तुगलक ने आक्रमण किया तब वो इन दोनों भाइयों को अपने साथ दिल्ली ले आता है और शीघ्र ही यह मोहम्मद बिन तुगलक के विश्वास पात्र बन जाते हैं। और दूसरी बार जब काम्पिल में पुनः विद्रोह होता है तब अपनी सेना के साथ मोहम्मद बिन तुगलक ने इन्हें इन्हें भी काम्पिल भेजा और विद्रोह का दमन करने के पश्चात संत विद्यारण्य के प्रभाव में आकर इन लोगों ने विजयनगर के स्वतंत्र राज्य की नींव डाली और अपने पिता संगम के नाम पर संगम वंश की स्थापना करते हैं। और इसमें आप देखेंगे ये आपके राजवंश हो गए और इस संस्थापक हो गए और शासनकाल उनका कब तक रहता है। सबसे पहले विजयनगर विजयनगर साम्राज्य में संगम वंश बनता है और हरिहर और बुक्का ने इसका इसके संस्थापक थे। तेरह सौ छत्तीस से लेकर चौदह सौ पचासी तक इनका शासनकाल रहता है। सालव वंश इसका संस्थापक नरसिंह सालव था और चौदह सौ पचासी से लेकर पंद्रह सौ पाँच तक इनका शासन रहता है। तुलुव वंश ये वीर नरसिंह नरसिंह इसका संस्थापक था, पंद्रह सौ पाँच से लेकर सत्तर तक रहता है। अरवेडु वंश तिरुमाल इसका संस्थापक था।
1570 से लेकर आप देखेंगे 1650 तक इनका शासन रहता है। अगर हम लोग संगम वंश की सबसे पहले बात करें तो इस इस वंश का प्रथम शासक हरिहर प्रथम था। कौन था? हरिहर प्रथम था, जो एक पराक्रमी शासक था और उसने अनेक युद्धों में विजय प्राप्त की और विजय राज्य, विजयनगर राज्य की स्थिति सुदृढ़ की। संपूर्ण होयसल राज्य पर हरिहर ने अधिकार कर लिया और यज्ञ भी हरिहर को परास्त कर बहनी बहमनी वंश के सुल्तान अलाउद्दीन हसन बहमन शाह ने रायचूर के दुर्ग पर अधिकार कर लिया। और उसके बाद हरिहर ने मदुरा के शासक को युद्ध में पराजित किया और 1356 में हरिहर प्रथम की मौत के पश्चात बुक्का शासक बनता है। कौन बनता है? बुक्का। उसने मदुरा पर मदुरा पर विजय प्राप्त कर इसे अपने राज्य में मिला लिया। अब विनय विजयनगर साम्राज्य का प्रसार सारे दक्षिण भारत रामेश्वरम तक हो जाता है और जिसमें तमिल व चेर केरल में भी सम्मिलित थे और उसमें बहमनी सुल्तान मोहम्मद शाह प्रथम के साथ युद्ध किया, उसके साथ एक समझौता भी किया, जिसके कारण कृष्णा तुंगभद्रा रायचूर के द्वार पर विजयनगर का अधिकार हो गया। और धार्मिक दृष्टि से उसने उसने हिंदू धर्म को संरक्षण दिया, परंतु जैन हो, बौद्ध हो, ईसाई हो, इस्लाम धर्म हो, इन्हें भी पूरी स्वतंत्रता दी। यानी कि आप देखिए कि एक धर्म को आप लोग संरक्षण भले ही दे रहे हैं, लेकिन एक धर्म की आप हो सकते हैं, लेकिन दूसरे धर्मों का भी उन्होंने एक तरह से आपके ये उनका भी सम्मान किया, उन्हें पूरी स्वतंत्रता दी। 1374 ईस्वी में उसने चीन में एक दूतमंडल भी भेजा था और बुक्का प्रथम के बाद हरिहर द्वितीय शासक बनता है और जिसने पश्चिम में बहमनी राज्य से बेलगांव एवं गोवा छीन लिया और तथा श्रीलंका से राजस्व वसूल किया इसने। क्या राजस्व वसूल किया? उसके बाद आप देखेंगे देवदा देवराय प्रथम आता है, ये 1406 से लेकर 1422 तक रहता है और बहमनी शासक फिरोज शाह बहमनी से हार का सामना भी करना पड़ा और इसने तुंगभद्रा पर बांध बनवाकर अपनी राजधानी विजयनगर तक नहरें निकलवाई थी। और उसी के शासनकाल में इतालवी यात्री निकोलो कॉन्टी विजयनगर आया था। ये भी जरूर याद रखिएगा, कई बार पूछ लेता है कि ये यात्री किस के शासनकाल में भारत आया था या विजयनगर आया था, जिसने नगर और उसके नरेश और बन और मनाए जाने वाले उत्सवों का उल्लेख भी किया है। और इसके दरबार में हरविलास के रचनाकार प्रसिद्ध तेलुगु कवि थे श्रीनाथ रहते थे। देवराय द्वितीय, देवराय द्वितीय ये 1422 से लेकर 1446 तक इस वंश का सबसे प्रतापी शासक होता है, सबसे प्रतापी यानी कि महान शासक होता है। और इसके अभिलेख संपूर्ण विजयनगर साम्राज्य से प्राप्त हुए। और इसका शासनकाल, इसका शासनकाल संगम युगीन विजयनगर साम्राज्य के वैभव और समृद्धि की पराकाष्ठा का सूचक है।
इसने अपनी सेना को शक्तिशाली बनाए, बनाने तथा बहमनियों की बराबरी के लिए सेना में मुगल मुसलमानों को भर्ती किया और जागीरें दी। और इसी के समय में आप देखेंगे फारसी ईरानी राजदूत अब्दुर अब्दुर रज्जाक विजयनगर आया था और उसने आंध्र में कोंड बिंदु बीदू का दमन किया। कृष्णा नदी तक अपने राज्य की पूर्वी सीमा का विस्तार करता है। फिर आप देखेंगे बहमनी के बढ़ते प्रभाव को उसने रोका और उड़ीसा के गजपति शासक को दक्षिण प्रसार से रोका। देवराय की मृत्यु के साथ ही संगम वंश का पतन आरंभ हो जाता है और मल्लिकार्जुन पौड़ देवराय के समय में उड़ीसा बहमनी ने विजयनगर पर आक्रमण किया। उड़ीसा ने विजयनगर के अनेक क्षेत्रों पर अधिकार भी कर लिया। अव्यवस्था की स्थिति का लाभ उठाते हुए अंतिम शासक विरूपाक्ष के एक सामंत सालो नरसिंह ने विरूपाक्ष की हत्या कर दी और स्वयं शासक बन जाता है और एक नवीन वंश की स्थापना करता है जिसका सालो वंश कहते हैं, जिसे आप लोग सालो वंश के बारे में बात करें तो सालो वंश नरसिंह नरसिंह के राज्यारोहण के साथ विजयनगर में सालो वंश की स्थापना होती है और इसने पुनः विजयनगर की शक्ति और प्रतिष्ठा स्थापित की। नरसिंह ने विद्रोही सामंतों पर अंकुश लगा लिया और उन्हें सत्ता की अधीनता स्वीकार करने को बाध्य किया, यानी कि मजबूर किया। नरसिंह को उड़ीसा के पुरुषोत्तम गजपति से युद्ध करना पड़ा और पुरुषोत्तम ने विजयनगर पर आक्रमण कर नरसिंह को बंधक बना लिया और उदयगिरी पर अधिकार जमा लिया। परंतु पुरुषोत्तम ने नरसिंह के अनुरोध पर, अनुरोध पर उसे रिहा कर देता है और नरसिंह ने कर्नाटक के तुलो तुलो प्रदेश पर पुनः अपना अधिपत अधिपत्य स्थापित किया। और इसने सेना को शक्तिशाली बनाने के लिए अरब व्यापारियों को अधिक से अधिक घोड़े आयात करने के लिए प्रलोभन व प्रोत्साहन दिया और उसने अपने प्रयासों से राज्य का विघटन रोक लिया। क्या रोक लिया? विघटन। और 1490 में आप देखेंगे एमआरडी एमआरडी नरसिंह शासक बनता है, जो इस वंश का अंतिम शासक था। राजा बनते समय उसकी अल्प आयु के कारण, कम आयु के कारण सालू सालू नरसिंह ने नरसा नायक को उसका संरक्षक नियुक्त किया। अवसर पाकर नरसा नायक ने संपूर्ण सत्ता पर अधिकार कर लिया और विजयनगर का वास्तविक संग क्या बन जाता है? शासक बन जाता है। इमाडी नरसिंह के वयस्क होने पर उसका अपने संरक्षक नरसा नायक से विवाद प्रारंभ हो गया और नरसा नायक ने उसे पेनुकोंडा के किले में कैद कर दिया और नरसा नायक ने विजयनगर के खोए हुए प्रांतों को पुनः प्राप्त करने का प्रयास किया। उसने बीजापुर हो, बीदर हो, मदुरा हो, इसके साथ सफलतापूर्वक युद्ध किया। रायचूर दोआब के अनेक दुर्गों को जीत लिया। चोलों, पांडवों और चेरों को अपनी अधीनता स्वीकार करने को बाध्य किया। 1505 में नरसा नायक के पुत्र वीर नरसिंह ने इम्माडी नरसिंह की हत्या करवाकर स्वयं सत्ता हत्या ली और तुलो वंश की स्थापना की। किसने? तुलो वंश की।
इसमें आप देखेंगे तुलु वंश में कृष्ण राय, कृष्णदेव राय आता है। यद्यपि तुलु वंश की स्थापना वीर नरसिंह ने की थी और उसकी स्थिति अत्यंत कमजोर थी। वह सिर्फ चार वर्षों तक ही गद्दी पर रह सका। इसका सारा समय विद्रोहों और आक्रमणों से जूझने में ही व्यतीत हुआ। पंद्रह सौ नौ में इसकी मौत के पश्चात विजयनगर साम्राज्य का श्रेष्ठतम यानी कि महान शासक कृष्णदेव राय गद्दी पर बैठता है। पंद्रह सौ नौ से लेकर पंद्रह सौ उनतीस तक वह एक महान सेनापति, क्या महान सेनापति और प्रशासक, कला कला कौशल, शिक्षा एवं साहित्य का संरक्षक था। उसके समय में विजयनगर राज्य का चतुर्दिक विकास हुआ। क्या हुआ? चतुर चतुर्दिक विकास होता है उसका। कृष्णदेव राय ने लड़खड़ाती राज्य की स्थिति सैनिक विजयों एवं प्रशासनिक व्यवस्था में सुदृढ़ की और जिस समय वह गद्दी पर बैठा उस समय उसके समक्ष अनेक समस्याएं थी। बीजापुर का सुल्तान एवं उड़ीसा का राजा विजयनगर को हड़पने की योजना बना रहे थे और सामंत विद्रोहों पर आमदा थे और एवं पश्चिमी तट पर पुर्तगाली अपना प्रभाव बढ़ा रहे थे। और कृष्णदेव राय ने दृढ़तापूर्वक अपने शत्रुओं का सामना किया। गद्दी पर बैठते ही उसे बीजापुर के सुल्तान यूसुफ आदिल शाह के आक्रमण का भी सामना करना पड़ा। कृष्णदेव राय ने युद्ध में यूसुफ आदिल शाह को पराजित कर उसे मार डाला। उसने रायचूर और गुलबर्गा पर अधिकार कर लिया। उसने बीदर पर भी आक्रमण किया और उमतूर के सामंत गंग राजा के विद्रोह को उसने दबाया और उसने श्री रंग पट रंगम और शिव समुद्रम का क्षेत्र भी ले लिया। उड़ीसा के शासक गजपति रुद्रदेव को उसने पंद्रह सौ तेरह से अठारह के मध्य चार बार पराजित किया। कितने? चार बार। अंत में दोनों में संधि हो जाती है। रुद्रदेव ने अपनी पुत्री का विवाह कृष्णदेव राय के साथ कर मैत्री सुदृढ़ कर ली, यानी कि मित्रता बना ली। और बीजापुर को सम, को परास्त कर कृष्णदेव ने पारंगल, पांगल, गुंटूर और कोंडबिंदु पर पुनः अधिकार कर लेता है। बीजापुर पर आक्रमण कर उसने उसे लूटा। गुलबर्गा पर पुनः अधिकार किया। उसने पुर्तगालियों से मित्रवत संबंध स्थापित किया, यानी कि मित्रता बनाई। पंद्रह सौ दस में अल्बुकर्क ने फादर लुई को कालीकट के जमोरियन के विरोध युद्ध संबंधी समझौता करने और भटकल में एक कारखाने की स्थापना की अनुमति मांगने के लिए विजयनगर कृष्णदेव राय के दरबार में भेजा। और उसके शासनकाल में पुर्तगाली यात्री डोमिंगो पायस विजयनगर आया और कुछ समय तक कृष्ण देवराय के दरबार में रहा। और इसके शासनकाल में एक अन्य पुर्तगाली यात्री डुआर्ट बारबोसा भी विजयनगर आया था और जिसने समकालीन सामाजिक एवं आर्थिक जीवन का बहुत सुंदर वर्णन भी किया। कृष्णदेवराय के सैनिक अभियानों से उसके साम्राज्य की सीमा पश्चिम में कोंकण और पूर्व में विजया, विजागपट्टनम और कटक, दक्षिण में आप देखेंगे कन्याकुमारी, उत्तर में बीदर तक फैली हुई थी। क्या थी? विस्तार था इसका। कृष्णदेवराय की गणना दक्षिण भारत के श्रेष्ठतम यानी कि महान शासकों में की जाती है। बाबर ने अपनी आत्मकथा बार बाबरनामा में कृष्णदेव राय को भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक भी बताया है। वह कला और साहित्य को प्रेरणा देने वाला भी था। उसका शासनकाल तेलुगु साहित्य का शास्त्रीय युग भी माना जाता है। उसने स्वयं तेलुगु ग्रंथ आमुक्त माल्यद की रचना की थी। उसके दरबार में आप देखेंगे तेलुगु के आठ महान विद्वान एवं कवि अष्टदिग्गज निवास करते थे, जिसमें पेडन्ना सर्वप्रथम सर्वप्रमुख थे। उसने अनेक मंदिरों, मंडपों, तालाबों आदि का निर्माण भी करवाया था। अपनी राजधानी विजयनगर के निकट नागलापुर नामक नगर की स्थापना की थी। उसने हजारा मंदिर, विट्ठल स्वामी के मंदिर का निर्माण भी करवाया था। कृष्णदेव राय ने बंजर एवं जंगली भूमि को कृषि योग्य बनाने की कोशिश की थी। विवाह कर जैसे आलोकप्रिय करों को इसने समाप्त कर दिया था। पंद्रह सौ उनतालीस में कृष्णदेव राय की मौत के साथ ही विजयनगर का वैभव समाप्त हो जाता है। फिर आप देखेंगे अच्युत देव राय, कृष्णदेव राय का उत्तराधिकारी अच्युत देव राय बना, परंतु उसकी स्थिति निरापद नहीं थी। उसके समय में उत्तराधिकारी का तीव्र प्रश्न उठ खड़ा हुआ और गृह युद्ध की स्थिति को टालने के लिए उसने कृष्णदेव राय के दामाद राम राय को भी शासन में महत्वपूर्ण स्थान दिया। अच्युत राय को उड़ीसा एवं बीजापुर के शासकों के सम्मिलित आक्रमण का सामना करना पड़ा। उड़ीसा का राजा तो पराजित हो गया, परंतु बीजापुरी सेना ने रायचूर और मुदगल के दुर्गों पर अधिकार कर लिया और पंद्रह सौ चौंतीस में अच्युत ने पुनः इन दुर्गों पर विजय हासिल की। उसने कोंड विदु पर हुए कुतुब शाही आक्रमण को भी विफल कर दिया। अच्युत देवराय के शासन में आप देखेंगे कि उत्तरार्ध में पुनः राजनीतिक षड्यंत्र आरंभ हो गया और राम राय ने गद्दी हथियाने के लिए संघर्ष आरंभ कर दिया और अच्युत राय को उसने गिरफ्तार भी कर लिया। इब्राहिम आदिल शाह ने दोनों के मध्य समझौता करवा दिया, फिर भी नामात का शासक रहा। सारी शक्तियां सलक राज तिरुमल ने हत्या ली थी और इस स्थिति में विघटनकारी तत्व सक्रिय हो उठे और मदुरा, जिंजी, तंजौर अपनी स्वतंत्रता के लिए प्रयास करने लगे। पुर्तगालियों ने भी तूतीकोरिन पर अपना प्रभुत्व स्थापित कर लिया। उसके बाद सदाशिव पंद्रह सौ बयालीस की बात है। आप देखेंगे कि अच्युत राय की मृत्यु हो गई और आरंभिक प्रतिरोधों के बाद सदाशिव राजा बनने में सफल हुआ और तुलु वंश का वह अंतिम शासक था। ये वह एक वह नामात का ही राजा था। राज्य का वास्तविक मालिक राम राय बन बैठा, जिसकी सहायता से सदाशिव ने राजगद्दी प्राप्त की थी। राम राय ने जो नीति अपनाई वह अत्यंत साम्राज्य के पतन का कारण बनती है। और उसने बीजापुर हो, गोलकुंडा हो, अहमदनगर हो, बीदर हो, इन राज्यों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप किया, जिसके कारण उसे अनेक युद्ध लड़ने पड़े। राम राय ने मुस्लिम राज्यों की शक्ति को बहुत नुकसान भी पहुंचाया और आपसी संघर्ष एवं प्रतिद्वंद्विता को भूलकर इन राज्यों में विजयनगर के विरुद्ध एक संघ की स्थापना की और जिसमें बरार के अतिरिक्त दक्षिण के अन्य चारों इस्लामी राज्य सम्मिलित हुए। तेईस जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ में राक्षस तंगड़ी यानी कि तालीकोट के युद्ध में विजयनगर की बुरी तरह से पराजित होता है। राय राम राय जो था ये युद्ध में मारा जाता है और विजयनगर विजयी सेना ने नगर में प्रवेश कर पूरे नगर को नष्ट कर देते हैं। और फिर आप लोग देखेंगे राक्षसी तंगड़ी के पश्चात, इस युद्ध के पश्चात सदाशिव ने पेनुकोंडा से अपना शासन आरंभ किया। और आप देखेंगे 1570 में तिरुमल ने सदाशिव को पदच्युत कर पद से हटाकर अंध बिंदु विदु राजवंश की नींव डाली और इसका केंद्र पेनुकोंडा ही था। इस समय तक दक्षिण के इस्लामी शासक पुनः आपसी प्रतिद्वंद्विता में लिप्त हो चुके थे। और आप देखेंगे ये तिरुमल को अपनी शक्ति बढ़ाने का मौका मिल गया और इस राजवंश के शासकों ने सोलह सौ पैंसठ तक राज्य किया, परंतु वे अपना पुराना गौरव प्राप्त नहीं कर सके और रंग तृतीय के समय इस राज्य की बची खुची शक्ति भी नष्ट हो जाती है। और इन अवशेषों पर श्री रंगपट्टनम, बेदनूर, नूर, मदुरा, तंजौर आदि स्वतंत्र राज्यों का उदय हो जाता है। अगर विजयनगर के पतन के कारण अगर आपसे कोई पूछे तो इन्हें लिख सकते हो। विजयनगर साम्राज्य का पतन अनेक कारणों से हुआ था और इसके पतन का सबसे प्रमुख कारण यह था कि यह राज्य अपने उदय से अंत तक सदैव संघर्षशील रहा, यानी कि इसकी लड़ाई होती रही। इसे सदैव दक्षिण के इस्लामी राज्यों और उड़ीसा के गजपति शासकों के प्रतिरोध का सामना करना पड़ा और इस राज्य के लगभग प्रत्येक राजा का अधिकांश समय आक्रामक, आक्रामक या फिर सुरक्षात्मक युद्धों में ही व्यतीत हुआ। इन दोनों ने इन युद्धों में ने धीरे धीरे राज्य की शक्ति को दुर्बल यानी कि कमजोर बना दिया और विजयनगर का सैनिक संगठन दक्षिण के इस्लामी राज्यों की अपेक्षा निम्न कोटि का था। राज्य के पास तोपखाने का अभाव था, सीमावर्ती इलाकों की सुरक्षा पर पर्याप्त ध्यान नहीं दिया गया और अतः आक्रमणकारियों को विजयनगर राज्य के विभिन्न भागों पर आक्रमण करने एवं विजय हासिल करने में सहूलियत भी हुई। क्या हुई? सहूलियत भी हुई। तो ये भी कहानी है इनकी। और राज्य की आंतरिक व्यवस्था भी पतन का एक कारण बनी। उत्तराधिकारियों की योद्धों, राजवंश और प्रशासनिक अधिकारियों की महत्वाकांक्षा के कारण राजा की स्थिति सदैव संकटपूर्ण बनी रही और उसे अपना पूरा ध्यान राजनीतिक षड्यंत्रों की तरह ही लगाए रहना पड़ा। एक तरह से आप देखिए, उसके पास टाइम हो तब तो वो अपने राज्य को बचा के रख पाए, उसका कुछ विस्तार कर पाए। उसे षड्यंत्रों का, योद्धों का सामना हमेशा करना, करते रहना पड़ा। अधिकारियों और प्रांतपतियों को अत्यधिक स्वतंत्रता प्राप्त थी। मौका पाने पर वे इसका दुरुपयोग कर राज्य की शक्ति को भी ही चुनौती देने लगते थे। अयोग्य एवं दुर्बल राजाओं के शासन में इन्होंने अनेक समस्याएँ खड़ी कर दी। राज्य की आर्थिक व्यवस्था की भी सुदृढ़ एवं स्थायी नहीं थी। हिंदू धर्म को प्रेरणा देने की नीति से यह राज्य इस्लामी राज्यों का दुश्मन बन गया और राम राय की कूटनीतिक चालें एवं दक्षिणी राज्यों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करने की नीति जानलेवा सिद्ध हुई और इसने विजयनगर के शक्तिशाली राज्यों का अंत कर दिया।
फिर आप देखेंगे विजयनगर साम्राज्य की सांस्कृतिक उपलब्धियों की अगर बात करें आपसे, तो दक्षिण भारत के इतिहास में विजयनगर का महत्व सिर्फ इसलिए नहीं है कि इसके राजाओं ने एक सुदृढ़ और विशाल साम्राज्य की स्थापना की थी, बल्कि इसका महत्व इस कारण भी है कि इस समय यह राज्य हिंदू पुनरुत्थान का केंद्र था। तत्कालीन अभिलेखों अभिलेखों साहित्यिक ग्रंथों एवं यूरोपीय, मध्य एशियाई एवं पुर्तगाली यात्रियों के विवरण से इस राज्य की आंतरिक व्यवस्था पर पर्याप्त प्रकार पड़ता है, प्रकाश पड़ता है। इस समय के बारे में जानकारी मिलती है। अगर हम लोग विजयनगर साम्राज्य की प्रशासनिक व्यवस्था को देखें तो आप देखें कि केंद्रीय प्रशासन विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत साम्राज्य की आर्थिक एवं सामाजिक आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए एक सर्वथा नई राज्य व्यवस्था का विकास हुआ और विजयनगर के शासकों ने दक्षिण की प्रचलित पद्धति को बनाए रखते हुए भी इसमें अमूल परिवर्तन किए। ग्रामीण प्रशासनिक संस्थाएं बनी रहीं, परंतु उनकी स्वतंत्रता समाप्त हो गई। उन पर नौकरशाही नौकरशाही और सामंती व्यवस्था का नियंत्रण स्थापित हो गया। इसी समय नाय नायकार और आयका आयगार व्यवस्था का विकास भी हुआ, जिसमें सामंती तत्वों को प्रशासन में अधिक प्रभावशाली बना दिया। और राजा का शासन, राजा शासन का प्रधान होता था, सबसे ऊंचे ऊपर हुआ करता था। प्रत्येक राजा शासन में गहरी रुचि लेता था, वह राय कहलाता था। क्या कहलाता था? राय। राजा राज्य में न्याय, समता, धर्म निरपेक्षता, शांति, सुरक्षा की व्यवस्था करता था और वह भारत वह आर्थिक और सामाजिक मामलों में भी अभिरुचि रखता था। वह प्राचीन राजधर्म को ध्यान में रखते हुए शासन करता था। क्या करता था? शासन करता था। और आप देखेंगे सिद्धांत उसकी शक्ति असीम थी, परंतु व्यवहार में उसे धर्मानुकूल शासन करना पड़ता था। युवराज को भी प्रशासन में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त था। अधिकांश राजा अपने जीवन काल में ही अपना उत्तराधिकारी मनोनीत करते थे, इसलिए उत्तराधिकार संबंधी संघर्ष कम होते थे। कभी कभी दो राजा साथ साथ शासन करते थे, जैसे हरिहर और बुक्का का नाम मिलता है, विजयनगर विजय राय विजय राय और देवराय का भी नाम मिलता है। इस प्रकार दक्षिण में प्रचलित संयुक्त शासन प्रणाली को विजयनगर के शासकों ने आवश्यकता अनुसार बनाए रखा। नाबालक नाबालिग राजाओं के लिए संरक्षण भी नियुक्त किए जाते थे, एक तरह से सहायता करने के लिए, जो कभी कभी सारी शक्ति स्वयं अपने हाथों में ही केंद्रित कर लेते थे। वृद्ध सम्राट कभी कभी युवराज के पक्ष में राजगद्दी भी त्यागने को तत्पर रहते थे। कृष्णदेवराय ऐसा करना चाहते थे, परंतु अपने पुत्र की असामयिक मृत्यु से वे ऐसा नहीं कर पाए। विजयनगर के राय संवैधानिक दृष्टिकोण से अनियंत्रित सत्ता के स्वामी थे और इन पर अनेक व्यवहारिक नियंत्रण भी हुआ करते थे, जैसे व्यापारिक निगम, ग्रामीण संस्थाएं, धार्मिक संस्थाएं इत्यादि। राजा स्वयं को भी प्रजा के प्रति उत्तरदायी मानकर अपने कर्तव्यों का निर्वहन करता था। और आज के नेता इनसे सीख ले सकते हैं। क्या कर सकते हैं? सीख ले सकते हैं, क्योंकि आज देखिए, आज जनता के प्रति उनका कर्तव्य भूल जाते हैं आजकल के राजा, तो समझ रहे हैं।
तो ये भी याद रखिएगा। और राज परिषद राजा की सलाहकार समिति थी और इसका मुख्य कार्य राजा को सलाह देना होता था या राजा के कार्यों पर भी नियंत्रण रखता, रखती थी। और आप देखेंगे राज परिषद के अतिरिक्त अन्य परिषदें भी होती थी, यह काफ़ी बड़ी होती थी और इसमें प्रांतीय शासकों, सामंतों, व्यापारिक निगमों इत्यादि को स्थान दिया जाता था और राज्य की नीति निर्धारण का कार्य इसी के जिम्मे होता था। मंत्री परिषद का प्रधान महाप्रधान या फिर प्रधानमंत्री होता था। इसमें राज्य के मंत्रियों, उपमंत्रियों और विभागीय अध्यक्षों के अतिरिक्त राजा के निकट संबंधी भी होते थे। परिषद के सदस्यों की संख्या करीब बीस थी। राजा परिषद की सलाह लेता था लेकिन उसे मानने को बाध्य नहीं होता था। राजा की सहायता के लिए दंड नायक अधिकारियों की एक विशिष्ट श्रेणी एवं कार्यकर्ता अधिकारियों का एक अन्य वर्ग थे। राजा और युवराज के पश्चात महाप्रधानमंत्री ही शासन का सर्वोच्च पदाधिकारी होता था। केंद्र में एक सचिवालय भी होता था जो पूरे प्रशासन का नियंत्रण रखता था और इसमें विभिन्न विभागों के प्रधान एवं उनके प्रमुख सहकर्मी भी रहते थे, जैसे माननीय प्रधान, गृह मंत्री, होम मिनिस्टर साहब कह लीजिए उस समय का, रायसम ए सचिव, कर्डिकम ए हिसाब किताब रखने वाला, मुद्राकर्ता राजकीय मुद्रा रखने वाला। और आप देखेंगे विजयनगर के राजा न्याय के संपादन में भी दिलचस्पी लेते थे। फिर आप देखेंगे राज्य व्यवस्था की बात होती है, राजस्व व्यवस्था की। राज्य का खर्च चलाने के लिए विजयनगर के शासकों ने राजस्व व्यवस्था की ओर भी ध्यान दिया। राज्य की आमदनी का मुख्य स्रोत भूमि कर या लगान था। खेत के स्वरूप और उपज के आधार पर लगान की राशि तय की जाती थी। या सामान्यतः उपज का आप देखेंगे एक छठवां भाग होता था। ब्राह्मणों एवं मंदिरों से कम कर लिया जाता था। ब्राह्मणों के अधिकार वाली भूमि से एक बीस तथा मंदिरों से एक तीसवा भाग भाग लगान के रूप में लिया जाता था। और भूमि कर के अतिरिक्त आप देखेंगे राज्य को चारागार, मकान, संपत्ति, उद्योग, व्यवसाय, व्यापार, सामाजिक और सामुदायिक कार्यों से भी आमदनी होती थी, इनकम होती थी। विवाह कर भी लिया जाता था इस समय और शादी पर भी कर लगता था। विधवा विवाह कर मुक्त था, यानी कि विधवा अगर विवाह हो रहा है, आप सभी जानते हैं किसी का पति मर जाए, उसकी डेथ हो जाए तो उसे वो दोबारा शादी करती है महिला, तो विधवा विवाह एक तरह से एक कर मुक्त हुआ करता था। और स्पष्टता जनता पर करों का भार अधिक था। लगान वसूली ठेकेदारी प्रथा पर आधारित थी। कर नगद और अनाज दोनों रूपों में लिया जाता था। जुर्माना भी राज्य की आमदनी का एक साधन था। राजकीय आय राज परिवार, पदाधिकारियों, सेना निर्माण कार्य एवं विकास पर खर्च किया जाता था। विजयनगर के शासक न्याय पर बहुत अधिक बल देते थे। राज्य में न्याय की व्यवस्था करना उनका उत्तरदायित्व था और राज्य स्वयं न्याय प्रशासन में व्यक्तिगत अभिरुचि रखता था। वह न्याय का सर्वोच्च पदाधिकारी भी हुआ करता था। उसके अंतर्गत विभिन्न स्तरीय न्यायालय और न्यायाधीश भी काम करते थे। प्रांतीय और स्थानीय स्तर पर न्यायालय थे। निचली अदालतें के फैसले के विरुद्ध ऊपर के न्यायालय तथा राजा के पास अपील की जाती थी।
एक तरह से आज भी तो आप देखते हैं ग्राम न्यायालय, फिर आप देखते हैं जिला न्यायालय, इस तरह के न्यायालय रहते हैं। न्याय का संपादन निष्पक्ष रूप से किया जाता था। अपराधियों की कड़ी को कड़ी सजा भी दी जाती थी। दंड विधान अत्यंत कठोर था। गंभीर अपराधों के लिए मृत्युदंड, अंग भंग की सजा भी दी जाती थी। जुर्माना एवं संपत्ति जब्त करने की भी प्रथा थी। न्याय हिंदू विधान के अनुसार होता था। ब्राह्मणों को मृत्युदंड नहीं दिया जाता था। ब्राह्मणों को मृत्युदंड नहीं दिया जाता था। आप समझ रहे हैं, यहीं से भेदभाव हो जाता है। विजयनगर की सेना विशाल, स्थायी एवं सुदृढ़ थी। सेना में पैदल, घुड़सवार, हाथी, तोपखाने की टुकड़ियां भी होती थी। इस सेना में मुसलमानों और तुर्की अश्वारोहियों, धनुर्धरों की भी भर्ती होती थी। और सैन्य व्यवस्था सामंती सिद्धांतों पर अधिकृत आधारित थी और इस पर कठोर निगरानी भी रखी जाती थी। विजयनगर के शासकों ने पुर्तगालियों की सहायता से तोपखाना का विकास किया। राजा की अपनी सेना कम होती थी, परंतु नायकों, जागीरदारों और प्रांतपति की भी सेना रखते थे। आवश्यकता अनुसार केंद्र की सहायता करते थे। और सेना का प्रधान दंडनायक दंडनायक नामक सैनिक अधिकारी होता था। सेना में अनुशासन बनाए रखने का प्रयास भी किया जाता था। राजकीय आय का एक बड़ा भाग सेना पर खर्च किया जाता था। और यद्यपि सैन्य व्यवस्था में सामंती व्यवस्था के अंतर्निहित दोष विद्यमान थे, तथापि विजयनगर की सेना सुसंगठित थी। इस सेना के बल पर विजयनगर के साम्राज्यवाद का विकास हुआ और बहमनी राज्य से लंबा संघर्ष चला। राज्य में शांति व्यवस्था की स्थापना के लिए पुलिस विभाग का भी गठन किया और इसका विधान कोतवाल के समान कार्य करता था। वह राज्य में होने वाली प्रत्येक घटना पर निगरानी रखता था। प्रांतीय शासन में देखें तो प्रशासनिक सुविधा के दृष्टिकोण से संपूर्ण साम्राज्य विभिन्न प्रांतों, राज्य, जिला अथवा मंडल में विभक्त था और इनकी संख्या बदलती रहती थी। कुछ विद्वानों का ऐसा भी मानना है कि मंडल प्रांत से बड़ी इकाई थी और प्रांत मंडल कोट्टम या वलनाडु में विभाजित थे। कोट्टम से छोटी इकाई नाडु यानी कि परगना थी और नाडु मेला ग्राम पचास गांव का समूह में विभक्त था। सबसे छोटी उर यानी कि ग्राम थी और प्रांतों का शासन प्रांतपतियों के जिम्मे सुपुर्द किया गया था, यानी कि इनकी जिम्मेदारी होती थी। और यह पद राज परिवार से समृद्ध व्यक्तियों एवं महत्वपूर्ण सैनिक पदाधिकारियों को सौंपा जाता था। उन्हें पर्याप्त प्रशासनिक स्वतंत्रता प्राप्त थी। केंद्र सामान्यतः प्रांतीय मामलों में हस्तक्षेप भी नहीं करता था। प्रांतीय गवर्नरों का मुख्य कार्य राजस्व की वसूली एवं कानून व्यवस्था को बनाए रखना था। प्रांतीय व्यवस्था के साथ साथ न्यायांगर व्यवस्था भी प्रचलित थी। स्थानीय प्रशासन के क्षेत्र में विजयनगर के शासकों ने दक्षिण की प्राचीन परंपरा को बनाए रखा और इस काल में नाडु सभा, महासभा और उर का उल्लेख स्थानीय प्रशासन के संदर्भ में मिलता है। प्रत्येक गांव विभिन्न वार्डों में बटा हुआ था। सभा गांव का प्रशासन देखती थी, जैसे सार्वजनिक भूमि को बेचने या दान देने का भी अधिकार था। भूमि संबंधी अभिलेख तैयार करवाना, राजस्व की वसूली, प्राकृतिक आपदा के समय लगान माफी के लिए अनुरोध करने का काम ग्राम सभा का था।
ग्राम सभाएं दीवानी और फौजदारी मामलों का निपटारा भी करती थी। ग्राम सभा की सबसे बड़ी इकाई नाडु थी और जिसके सदस्य नातवर कहलाते थे। और विजयनगर साम्राज्य के प्रमुख अधिकारी देखें तो नायक सैनिक भूसामंत था, महानायकाचार्य एक ग्राम सभा की कार्रवाइयों का निरीक्षण करता था, प्रधानी या महाप्रधानी ये मंत्री परिषद का प्रमुख था, रायसम ये सचिव था, कर्णिकम ये लेखाधिकारी था, आयगार ये वंशानुगत ग्रामीण अधिकारी, माने प्रधान गृह मंत्री, मुद्राकर्ता शाही मुद्रा रखने वाला अधिकारी, सेंटेवा एक ग्राम का लेखाधिकारी हुआ करता था। क्या? लेखाधिकारी। फिर आप देखेंगे नयंगर व्यवस्था। नयंकर व्यवस्था विजयनगर राज्य में प्रशासनिक क्षेत्र में नयंकर व्यवस्था का उदय हुआ। ये एक प्रकार से सैनिक सामंत थे और जिन्हें नायक कहा जाता था। राजकीय सेवा के बदले तथा सेना रखने के लिए इन्हें भूमि या या अमरम दी जाती थी और इसी लिए ये अमर नायक भी कह, कहलाते थे। इनके दो मुख्य उत्तरदायित्व थे, अमरन से प्राप्त राजस्व का एक निश्चित भाग केंद्र को भेजना और राजा के लिए निर्धारित सेना का गठन करना। इसके अतिरिक्त अपने क्षेत्र में शांति व्यवस्था बनाए रखना रखने की जिम्मेदारी भी इन्हीं को दी जाती थी। और आप देखेंगे यद्यपि क्षेत्र विशेष में नायक भी प्रांतीय गवर्नरों के ही समान कार्य करते थे, परंतु गवर्नरों ने से उनकी स्थिति भिन्न थी। इस पद पर ब्राह्मणों की बहुत कम नियुक्ति होती थी। नयंकर व्यवस्था में सामंती व्यवस्था के सारे दुर्गुण प्रविष्ट हो गए और जिसमें विजयनगर साम्राज्य के पतन में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाई थी। क्या बर्बादी में एक तरह से आप कहिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अब हम लोग बात करते हैं आयगार व्यवस्था। आखिर ये व्यवस्था थी क्या? आप देखेंगे कि आयगार व्यवस्था के उदय ने उदय ने स्थानीय संस्थाओं की महत्ता समाप्त कर दी और आयगार व्यवस्था के अनुसार प्रत्येक गांव को एक स्वतंत्र प्रशासनिक इकाई माना जाता था और शासन की जिम्मेदारी बाहरी व्यक्तियों के समूह आयगार को सौंपी जाती थी और ये व्यक्ति राजकीय अधिकारी होते थे और इनका पद वंशानुगत होता था और ये अपने पदों को बेच या फिर गिरवी भी रख सकते थे। सेवा के बदले इन्हें लगान मुक्त भूमि दी जाती थी। गांव में शांति व्यवस्था बनाए रखना इनका प्रमुख कर्तव्य हुआ करता था। आयगारों के की बिना जानकारी के संपत्ति का हस्तांतरण और भूमि अनुदान भी नहीं किया जा सकता है। अगर आप लोगों को संपत्ति बेचना है या किसी को देना है या दान करना है तो इनसे अनुमति लेनी पड़ती थी, इन्हें बताना पड़ता था। इन बारह आयगार ग्रामीण कर्मचारियों में करडी कर्णिकम गांव का अकाउंटेंट या प्रधान लिपिक होता था। अगर हम लोग इस समय की सामाजिक जीवन की बात करें तो विजयनगर का सामाजिक जीवन वर्ण व्यवस्था पर आधारित था और राज्य समस्त वर्णों के हितों की रक्षा करता था। समाज में ब्राह्मणों का स्थान सर्वोच्च था और वे मृत्युदंड से मुक्त रहते थे। और आप देखिए कि जो ब्राह्मण आप लोग बात करते रहते हैं और इन्हें ऊंचे पद की बात करते रहते हैं, आपको मालूम होना चाहिए कि एक तरह से आप देखिए कि ये रास्ता दिखाने की बात करते थे, पाठ पूजा किया करते थे और आप देखिए राजा को एक तरह से सलाह दिया करते थे, तो इनका पद उच्च हो जाता था। और आप सभी को बता दूं कि देखिए आप लोग कि निचली जाति को मृत्युदंड भी दिया जाता था, यानी कि पंडितों को उस समय भी आप देखिए कि ऊपर रखा जाता था कि उन्हें मृत्युदंड से मुक्त रखा जाता था, उन्हें मृत्युदंड दिया ही नहीं जाता था। उन्हें सेना एवं शासन में उच्च पद प्राप्त होते थे। क्षत्रियों के विषय में स्पष्ट जानकारी उपलब्ध नहीं मिलती है इस समय। तीसरा वर्ग सेट्टी या चिट्टी था और इसी वर्ग के अंतर्गत बड़े एवं छोटे व्यापारी, दस्तकार, वीर वीर पंचाल, रेड्डी, लोहार, स्वर्णकार, बड़ई, जुलाहे आदि आते थे। समाज में दास प्रथा भी प्रचलित थी और पुरुष एवं स्त्री दोनों ही दास दास बनते थे। उत्तरी भारत से दक्षिण भारत आकर बसने वाली जातियां बड़वा कहलाती थी। क्या बड़वा कहलाती थी? और इनका भी सामाजिक आर्थिक जीवन में महत्वपूर्ण स्थान था। राज्य सामाजिक मामलों में यदा कदा हस्तक्षेप कर सामाजिक कुरीतियों एवं तनाव को समाप्त करने की कोशिश करता था। उदाहरण स्वरूप आप देखेंगे 1424-25 के एक अभिलेख से ज्ञात होता है कि राज्य ने दहेज प्रथा को गैर कानूनी घोषित कर दिया था और सामाजिक नियमों को तोड़ने वालों के लिए दंड की व्यवस्था भी की गई थी। आप सोचिए कि तब भी आप सोचिए कि दहेज प्रथा को रोकने की बात की गई थी और आज आप देखिए कई सौ साल के बाद भी आप देखिए आपकी दहेज प्रथा बराबर विद्यमान है। आपको बता दूं, जब तक देखिए समाज को आप लोग जागरूक नहीं करेंगे और इससे परिचित नहीं होगा तब तक मुझे लगता है कि दहेज प्रथा चलती रहेगी। आप ये सोचिए कि आपके घर में सिस्टर है और आप भाई भी हैं आपके, तो आप अगर सिस्टर सिस्टर की शादी में दहेज देते हैं तो मुझे लगता है कि आपके पिताजी की, आपके परिवार की भी इच्छा होगी कि आपको भी दहेज मिले। और ये आप सोचिए कि जब तक आप दहेज ना दें, समझ रहे हैं आप लोग, तो मुझे लगता है कि दोनों तरफ से एक कोशिश होनी चाहिए, तभी इस दहेज जैसी प्रथा से छुटकारा मिल सकता है। सामाजिक जीवन की एक अन्य विशेषता यह थी कि इस समय कुछ निम्न जाति के लोगों ने उच्च वर्गों के लिए सुरक्षित विशेष अधिकारों को अपना लिया है और इससे भी सामाजिक तनाव बढ़ा है। आर्थिक दृष्टि से संपन्न तथा जमीन पर स्वामित्व रखने वाले वर्गों का समाज में यथेष्ट प्रभाव एवं सम्मान था। एक बात और, आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे होंगे, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे होंगे, पेपर फोर में या आप देखिए कि आप लोग जब प्रीलिम्स होता है तो आप लोगों ने देखा होगा सी सेट होता है, दूसरा पेपर आप लोगों का होता है, उसमें इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और मुझे लगता है कि आप देखिए कि हकीकत में कुछ और रहता है लेकिन आप लोग कुछ और करते हैं। आप देखिए अभी किसी स्टेट PCS का मैं सी सेट देख रहा था तो उसमें लिखा हुआ था कि आप रास्ते पर जा रहे हैं, एक पत्थर डला हुआ है, आप क्या करेंगे, आप उठा के रख देंगे, ऑप्शन में नीचे दिया गया था, आप उसे डला रहने देंगे, अनदेखी कर देंगे। मुझे लगता है कि अधिकतर बच्चों ने उसमें लगाया होगा कि मैं उठा के एक साइड रख देंगे, लेकिन हकीकत में क्या है, हकीकत में मुझे लगता है कि आप वहाँ से गुजरेंगे, आप डला हुआ देखेंगे, आप छोड़ेंगे, चलिए छोड़िए। और एक और क्वेश्चन था कि आपका दोस्त mppsc का शायद सी सेट का दूसरे पेपर का क्वेश्चन है कि आपका दोस्त है, खास दोस्त है और बड़ा लगाव है आपका, वो नकल करते पकड़ा गया और आपने देख लिया, कि आप टीचर को बता दोगे और वो आपका खास दोस्त है और उसकी ज़िंदगी खराब हो जाएगी। तो इस तरह के आप देखिए कई क्वेश्चंस रहते हैं और जिसमें मुझे लगता है कि जो आप लिख कर आते हैं वहाँ आप लोग बाहर की दुनिया में उसे लागू नहीं करते। अब दहेज प्रथा पर आप देखिए निबंध लिखने के लिए आ जाए, आंसर लिखने के लिए आ जाए, और मुझे लगता है कि आप लोग बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट लिखेंगे और हकीकत में जब आप देखिए सिलेक्शन होगा आपका तो आप खुद दहेज लेंगे। ये आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, हर किसी की बात कर रहा हूँ। तो ये भी बात है। स्त्रियों की स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी, सामान्यतः उन्हें भोग्या भोग्या माना जाता था। अभिजात वर्ग की महिलाओं की स्थिति कुछ अच्छी थी, उन्हें नृत्य, संगीत, साहित्य की शिक्षा दी जाती थी। निम्न वर्गों निम्न वर्गों की स्त्रियां विभिन्न व्यवसाय और दस्तकारियों में प्रवीण होती थी। सामान्य वर्गों में एकात्मक विवाह ही होते थे, परंतु राज परिवार या सामंत वर्गों में बहुपतित्व की प्रथा थी। और इसके अतिरिक्त राज परिवार में असंख्य दासियां, रखेलें भी रहती थी। समाज में देवदासियां, गणिकाएं को भी की भी भरमार थी। और इनका आप देखेंगे कि इनका इनका सामाजिक जीवन उपेक्षित न होकर सम्मानित था। पर्दा प्रथा का प्रचलन नहीं था, परंतु सती प्रथा इस समय विद्यमान थी। सती स्त्रियों के सम्मान में पा, पाषाण स्मारक स्थापित किए जाते थे। यद्यपि राज विवाह विधवा विवाह को प्रोत्साहन देता था। विधवा विवाह करने वाले दंपत्ति विवाह कर से मुक्त होते थे और विधवाओं की स्थिति बहुत ही दयनीय थी इस समय। इस समय के लोग वस्त्र, आभूषण एवं श्रृंगार के प्रसाधनों के शौकीन थे। कुलीन वर्ग के वस्त्र आभूषण विशिष्ट प्रकार के होते थे। लोग मांस मदिरा की का सेवन भी करते थे। मनोरंजन के साधक में आप देखेंगे कि नाटक, नृत्य, संगीत, शतरंज एवं पासा का खेल या जुआ खेलना पसंद करते थे। पिछले था इस समय। आज के समय में जैस, जैसा व्हाट्सअप, फेसबुक आपके पास, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर, इस तरह की सुविधा तो उस समय थी नहीं, तो उन्हें भी तो टाइम पास का जरिया चाहिए होता है। पुरुष और स्त्रियां दोनों सूती रेशमी वस्त्र पहनते थे। पुरुष धोती, कमीज, दुपट्टा एवं पगड़ी धारण करते थे। धनी व्यक्ति जरीदार कपड़े पहनते थे। स्त्रियां साड़ी और चोली पहनती थी। राज परिवार की स्त्रियां पावड़, पेटीकोट और दुपट्टा का भी व्यवहार करती थी। और आम व्यक्ति जूते नहीं पहनते थे, परंतु धनी वर्ग के व्यक्ति जूते का व्यवहार करते थे, पहनते थे। आभूषण में प्रमुख थे हार, पैर का कड़ा, भुजबंद, कुंडल।
और वीर पुरुष एवं राज्य द्वारा सम्मानित व्यक्ति पैर में गढ़पैंद नामक आभूषण धारण करते थे। मदिरा सेवन के अतिरिक्त सुगंध लेने वाले पदार्थों का भी व्यवहार करते थे, जैसे चंदन, कस्तूरी, केसर इत्यादि का उपयोग भी करते थे। नाटक के अतिरिक्त यक्षगान, छाया नाटक भी प्रचलित था इस समय। अभिनय में स्त्री पुरुष दोनों भाग लेते थे। नगर में अनेक त्यौहार उल्लासपूर्वक मनाए जाते थे। तत्कालीन विदेशी यात्रियों के विवरण से विजयनगर के नगरीय जीवन की झांकी मिलती है, इस समय के बारे में जानकारी मिलती है। संक्षेप में विजयनगर राज्य का सामाजिक जीवन अंतर्विरोधों एवं और तनाव के बावजूद शांत और सुखी एवं समृद्ध था। अगर हम लोग सामाजिक समस्याएं एवं राजकीय नीतियों की नीतियां देखें तो विजयनगर साम्राज्य को अनेक सामाजिक समस्याओं का भी सामना करना पड़ा। बड़वा के प्रभाव और सामाजिक कुरीतियों तथा प्रथाओं ने अनेक समस्याओं को जन्म दिया और इसके निराकरण के लिए राज्य अथवा अथवा समुदाय विशेष के लोग अनेक विधानों का निर्माण करते थे। इन सामाजिक अधिनियमों को कानूनी मान्यता प्राप्त थी। बाल विवाह एवं दहेज दहेज की कुप्रथा भी सबसे विकट थी। बाल विवाह कहने का मतलब है कि आप देखिए कम उम्र में ही शादी कर दी जाती है और अभी तक आप देखिए अभी भी समाज में कई जगह आपको देखने को मिलेगा। तो उस समय तो बात ही अलग थी इसमें, इसलिए ब्राह्मणों ने दहेज को अवैध घोषित किया था और राज्य में भी दहेज लेना अवैधानिक एवं दंडनीय अपराध बना दिया था। इसी प्रकार जाति संबंधी विवादों विवादों को जात जाति संबंधी विवाद भी होते रहते थे और जाति संबंधी विवादों को निपटाने के नायकों और नगर प्रशासकों को राज्य की ओर से स्पष्ट आदेश दिए गए और वे विवादास्पद विवादास्पद विवादग्रस्त दलों की बात सुनकर ही उचित निर्णय लें। और ऐसे विवादों को निपटाने का काम कभी-कभी ब्राह्मण अंग्रेजों एवं नगर श्रेष्ठियों को भी सौंपा जाता था। राज्य बुनकरों, दस्तकारों एवं अन्य छोटे समुदाय के व्यक्तियों के हितों की सुरक्षा के लिए भी नियम बनाता था। सामाजिक अपराधी के दोषों दोषी सामाजिक अपराधों के दोषी व्यक्तियों, मंदिर की संपत्ति आदि पर अधिकार करने वालों के लिए भी दंड की व्यवस्था की गई थी। इन्हें जाति से बहिष्कृत भी किया जा सकता था। इन अधिनियमों से स्पष्ट हो जाता था कि राज्य सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए प्रत्येक संभव प्रयास करता था, वह तटस्थ नहीं रहता था। अगर हम लोग इस समय की आर्थिक स्थिति की बात करें, विजयनगर एक समृद्ध और वैभवपूर्ण राज्य था और तत्कालीन इतालवी और पुर्तगाली यात्रियों ने इस नगर के वैभव का वर्णन किया। कॉन्टी अब्दुल रज्जाक और फायज बारबोसा सभी विजयनगर की समृद्धि का वर्णन करते हैं। इनके वर्णनों से राज्य की आर्थिक स्थिति पर अच्छा प्रकाश पड़ता है। राज्य की आर्थिक व्यवस्था का मुख्य आधार कृषि हुआ करता था। राज्य की तरफ से कृषि के विकास के लिए अनेक कदम भी उठाए गए। बंजर और जंगली बंजर और जंगली भूमि को किस भी कृषि योग्य बनाकर कृषि का विस्तार किया गया। सिंचाई की सुविधाओं के लिए राज्य और मंदिर, व्यक्तियों, अनेक संस्थाओं ने प्रयास किए। अनेक नहरें, तालाब भी खुदवाए। तो आप समझिए कि उस समय के राजा भी हमारे अपने किसानों के लिए हित में काम करते थे और आज भी देखिए, आज की सरकारें भी नहीं कर रही हैं। जो व्यक्ति सिंचाई की सुविधा के लिए प्रयास करते थे एवं सिंचाई के साधनों की देखभाल करते थे, उन्हें राज्य की तरफ से कर मुक्त भूमि अनुदान भी दी जाती थी। भूमि व्यवस्था भी इस समय महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए। भूस्वामित्व के अनेक रूप इस समय देखने को मिलते हैं। इनमें प्रमुख थे भंडारवाद, वादग्राम, राज्य के सीधे नियंत्रण वाली भूमि होती थी। ब्रह्मादेय, देवदेय, मठापुर भूमि ब्राह्मणों, मठों, मंदिरों को दी जाने वाली भूमि होती थी। अमरम भूमि सैनिकों एवं असैनिक कार्यों के बदले दी जाने वाली जमीन होती थी। उबली एक ग्राम में विशिष्ट सेवा के बदले दी जाने वाली जमीन होती थी। कुट्टागी पट्टे पर दी जाने वाली भूमि होती थी। इस भूमि व्यवस्था का एक दुष्परिणाम यह निकला कि राज्य में बड़े भू स्वामियों की संख्या बढ़ गई और छोटे किसानों की स्थिति बिगड़ गई। उनमें अनेक कुदी या कृषक मजदूर बन गए और इस समय उपजाई जाने वाली फसलों में आप देखेंगे चावल थी, जौ था, दलहन थी, तिलहन थी और नील, कपास, काली मिर्च, अदरक, इलायची, नारियल, ये सभी इस समय की प्रमुख फसलें थी। क्या थी? फसलें थी। विजयनगर में विभिन्न प्रकार के उद्योगों उद्योगों और व्यवसायों का भी विकास हुआ। धातु कर्म का व्यवसाय सबसे अधिक उन्नत अवस्था में था इस समय। वस्तु और इत्र बनाने का भी विकसित उद्योग भी विकसित हो स्थिति में था। इस समय देसी और विदेशी व्यापार में भी प्रगति हुई। पुर्तगाली, मध्य एशिया, दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के साथ व्यापारिक संबंध उन्नत स्थिति में थे। और विजयनगर ने इससे इस्पात इस्पात से बने सामान, शक्कर, वस्त्र, सोरा विदेशों को भेजे जाते थे और बाहर से घोड़े, सिल्क, जवाहरात इत्यादि मंगवाए जाते थे। बारबोसा के अनुसार विजयनगर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का केंद्र था और उसका कहना है कि नगर विस्तृत और घना बसा हुआ और तथा चालू व्यापार का केंद्र केंद्र है। हीरे पे, पेगू के लाल और चीन और सिकंदरिया का रेशम, कपूर, सिंदूर, कस्तूरी तथा मालाबार की काली मिर्च और चंदन, इन वस्तुओं का अधिक क्रय विक्रय होता था, खरीद फरोख्त होती थी। आर्थिक समृद्धि के कारण जनता का जीवन खुशहाल था। करों की संख्या संख्या अधिक रहने पर भी करों का बोझ हल्का था। आर्थिक जीवन में व्यापारियों एवं कारीगरों के संग महत्वपूर्ण स्थान रखते थे। अगर हम लोग विजयनगर की धार्मिक स्थिति की बात करें तो विजयनगर के राजाओं का शासनकाल हिंदू धर्म के पुनरुत्थान का समय माना जाता है। दक्षिण में इस्लामी राज्यों के उत्थान और प्रसार के बावजूद विजयनगर के शासक हिंदू धर्म की दृढ़तापूर्वक रक्षा कर सके, यह उनकी एक बड़ी उपलब्धि मानी जाती है। विजयनगर साम्राज्य में वैष्णव शैव धर्म प्रधान थे। यज्ञ, आहुति, बलि की प्रथा भी प्रचलित थी। देवताओं के लिए मंदिर बने, उनकी मूर्तियां भी बनाई गई। समाज में ब्राह्मणों यानी कि पुरोहितों का यथेष्ट सम्मान था। विजयनगर के राजाओं ने हिंदू धर्म को प्रेरणा देते हुए उदार धार्मिक नीति अपनाई। सभी धर्मानुयायियों के साथ उदारतापूर्वक व्यवहार किया। राज्य धार्मिक विवादों में आवश्यक होने पर हस्तक्षेप भी करता था और फलता हिंदू धर्म के साथ साथ इस्लाम, जैन एवं ईसाई धर्म के मानने वाले भी राज्य में शांति और सम्मान के साथ रहते थे। एक तरह से आप कहिए कि धर्म निरपेक्ष राज्य था, यानी कि अपने धर्म को आप मानिए लेकिन दूसरे के धर्म का भी सम्मान करिए। शैक्षणिक एवं साहित्यिक प्रगति, यद्यपि विजयनगर के राजाओं ने राज्य की तरफ से शिक्षा की पर्याप्त व्यवस्था नहीं की और चोलों और पल्लवों की तरह राजकीय विद्यालय की स्थापना भी नहीं की। और आप देखेंगे स्वतंत्र शैक्षणिक संस्थाओं को दान एवं संरक्षण देकर शिक्षा के विकास में सहायता पहुंचाई। मठ मंदिर अग्रहार शिक्षा के प्रसार प्रचार का कार्य करते थे। राज्य विद्वानों को संरक्षण देता था और आप देखेंगे उन्हें कर भूमि दान में दी जाती थी। और इस युग में इस युग में संस्कृत, तेलुगु, तमिल और कन्नड़ भाषाओं का पर्याप्त विकास हुआ। कृष्णदेवराय के समय में साहित्यिक प्रगति पराकाष्ठा पर पहुंच गई और उससे तेलुगु संस्कृत में कई ग्रंथों की रचना हुई। इसके द्वारा रचित ग्रंथों में अमुक्त माल्य ये तेलुगु सबसे प्रसिद्ध ग्रंथ था। इस युग के प्रसिद्ध विद्वानों में आप देखेंगे विद्यारण्य हो गया, सा, सायनाचार्य हो गया, माधवाचार्य हो गया, इनके नाम प्रमुख हैं। अलसनी तेलुगु के महान कवि थे और सायनाचार्य ने अन्य विद्वानों के सहयोग से वैदिक संहिताओं, ब्राह्मणों, अरण्यकों पर टीकाएं भी तैयार की। और इस समय ऐतिहासिक रचनाएं भी लिखी गई, जिसमें सबसे प्रमुख है मधु राविजयम और कृष्ण देव की रचना तेलुगु भाषा में पांच महाकाव्यों की एक मानी जाती है। अलसनी ने मनुचरित की रचना की। नंदी तिम्मन ने परिजाता जातापरण की रचना की। वैष्णव कवि हरिदास भी विजयनगर का एक विख्यात विख्यात कवि था। कृष्णदेव राय के दरबारी संगीतकार लक्ष्मी नारायण ने संगीत सूर्योदय नामक पुस्तक की रचना की। कृष्णदेव राय के दरबार में भी तेनालीराम जैसा विद्वान था और इस प्रकार विजयनगर राज्य की शैक्षणिक एवं साहित्यिक क्षेत्र में भी सराहनीय उपलब्धियां रहीं। और फिर आप देखेंगे कि आपको हम्पी में स्थित हजार ए हजार ये हम्पी में स्थित हजार रामा मंदिर का एक भाग है। आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई भी दे रहा होगा, क्या हो रहा होगा, दिखाई भी दे रहा होगा। और कलात्मक विकास की आप देखें तो विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत विभिन्न कलाओं का विकास भी हुआ। स्थापत्य के क्षेत्र में विशेष प्रगति भी हुई। क्या हुई? प्रगति भी हुई। और इस युग के राजाओं ने सुंदर और भव्य महलों, झीलों, नहरों, पुलों, तालाबों का निर्माण भी कराया। विजयनगर की प्रशंसा की विदेशी यात्रियों ने भी की। और इतालवी यात्री निकोलो कॉन्टी लिखता है कि नगर की परिधि साठ मील है और उसकी दीवारें पर्वत शिखरों तक पहुंचती हैं। उसने उनके चरणों को घाटियां घिरे हुए हैं और इससे उसका विस्तार और भी अधिक बढ़ जाता है। बारबोसा के अनुसार नगर विस्तृत और घनी आबादी वाला था। अब्दुल रज्जाक जो तो नगर की सुंदरता देखकर विमुग्ध हो गया। वह कहता है कि विजयनगर ऐसा है जिसकी समय क्षमता का दूसरा नगर आंख से ना देखा और ना कान से सुना। और इस काल में सुंदर और भव्य मंदिरों का भी निर्माण हुआ। आप देखेंगे विजयनगर के मंदिरों में सबसे अधिक विजयनगर के मंदिरों में सबसे अधिक विख्यात कृष्णदेव राय द्वारा निर्मित हजार स्वयं सौ भोवाला मंदिर और विट्ठल स्वामी का मंदिर। विजयनगर के शासकों के अधीन मंदिर निर्माण शैली का चरम विकास हुआ। यद्यपि इन मंदिरों का निर्माण चोल युगीन द्रविड़ शैली में हुआ था, लेकिन इनमें कुछ नई विशेषताएं भी देखने को मिलेगी। और प्रत्येक मंदिर में मंडप के अतिरिक्त एक कल्याण मंडप भी निर्मित हुआ और यह मंदिर के आंगन की बाईं ओर बनाया जाता था और इनके निर्माण में अलंकृत स्तंभों का व्यवहार होता था। कल्याण मंडप कल्याण मंडप में देवता का विवाह समारोह मनाया जाता था। मंदिर के साथ देवता को की को पत्नी के लिए अम्मान मंदिर का निर्माण किया जाता था। साथ देवता की पत्नी के लिए अम्मान मंदिर का निर्माण भी होता था। और विजयनगर राज्य में जो मंदिर बने उनमें गोपुरम के निर्माण और स्तंभों के अलंकरण पर विशेष ध्यान दिया गया। स्तंभ के चारों ओर गोलाकार और बड़ी मूर्तियां भी बनाई गईं। ऐसी मूर्तियों में विशेष रूप से उल्लेखनीय है पिछले पैर के बल खड़े घोड़े, उपद्रवी, अलौकिक जानवरों की आकृतियां। इनका सबसे सबका निर्माण एक ही ठोस पत्थर को काटकर तैयार किया गया है। देख लीजिए आप लोग, ये आपको आपकी स्क्रीन पर कुछ दिखाई दे रहा होगा, ये आपका कदम रसूल मस्जिद गोंड, ठीक है। वस्तुतः विजयनगर की मंदिर स्थापत्य कला की विशेषता उसके अलंकृत स्तंभ ही है। स्थापत्य कला के अतिरिक्त विजयनगर राज्य में विभिन्न ललित कलाओं, नृत्य, संगीत, अभिनय के साथ साथ चित्रकला एवं मूर्तिकला की भी प्रगति हुई। वस्तुतः विजयनगर साम्राज्य दक्षिण भारत के मध्यकालीन राज्यों में राजनीतिक और सांस्कृतिक दोनों ही क्षेत्रों में सबसे प्रमुख बन गया था। और प्रांतीय अगर कला स्थापत्य कला की बात करें तो विभिन्न प्रांतों के मुसलमान शासकों ने महलों, किलों, मस्जिदों, मकबरों का निर्माण करवाया। मूल आधार पर उनकी इमारतें दिल्ली अथवा शाही स्थापत्य कला से प्रभावित थीं, परंतु चूंकि उनके साधन सीमित थे और अतः वे दिल्ली सुल्तानों के की क्षमता में इमारतें न बन पा सके। और इसके अतिरिक्त उनकी स्थानीय परिस्थितियों में भी इमारतों को दिल्ली के सुल्तानों द्वारा बनवाई गई इमारतों से कुछ भिन्न स्वरूप भी प्रदान किया गया। बंगाल में आप देखेंगे अगर बंगाल में तो बंगाल में बनी हुई इमारतों का स्थापत्य स्थापत्य कला की दृष्टि से श्रेष्ठ श्रेष्ठ नहीं कहा जा सकता है। उनमें अधिकांशतः ईंटों का प्रयोग किया गया। और आप देखेंगे इनमें सुल्तान सिकंदर शाह द्वारा बनवाई गई अदीना मस्जिद, गोंड का दर दरसवारी का मकबरा और पांडुआ का एक लाखी मकबरा, और आप देखें गोंड की गोंड की लोटन मस्जिद, गौड़ की सोना मस्जिद, खुलना जिले की सात गुम्बद मस्जिद, नसरत शाह का बनवाया गया गोंड का कदम रसूल का मकबरा, गोंड का आप देखेंगे दाखिला दरवाज़ा, पांडुआ में बना जलालुद्दीन मोहम्मद का मकबरा प्रमुख थे। खंभों पर नुकीली मैठरावों का प्रयोग हिंदू प्रतीकों प्रतीकों का प्रयोग है।
और प्रयोग और हिंदू वक्र रेखाओं को इस्लामी स्वरूप प्रदान करना बंगाल की स्थापत्य कला की मुख्य की प्रमुख विशेषता थी। क्या थी? विशेषता थी। तो इस पर भी एक जानकारी याद रखिएगा आप लोग। और जौनपुर, जौनपुर सरकी शासकों ने स्थापत्य कला को अत्यधिक प्रोत्साहित की दिया और उसकी कला में हिंदू तथा इस्लामी शैलियों का अच्छा समन्वय है। चौकोर स्तंभ, छोटी दहलीजें और मीनारों का अभाव इस कला की मुख्य विशेषता रही है। जब सोनपुर दिल्ली सल्तनत के अधीन था तब की बनी इमारतों में इब्राहिम ना, नायब बारबक का महल किला का मुख्य है और इसके अतिरिक्त बाद में इब्राहिम, इब्राहिम शाह सरकी ने अटाला मस्जिद को पूर्ण किया, झंझरी मस्जिद को बनवाया। हुसैन शाह ने जामी मस्जिद और लाल दरवाजा मस्जिद का निर्माण भी मालवा का निर्माण करवाया। फिर मालवा में आप देखेंगे जहाज महल मांडू, ये मालवा की इमारतों कला की दृष्टि से दिल्ली सुल्तानों द्वारा बनवाई गई इमारतों के पर्याप्त निकट हैं, अत्यंत सुंदर और दृढ़ बनी हुई हैं। इसी कारण मांडू के किले को सुरक्षित नगरों में सबसे सुंदर नगर माना गया है। मालवा में बनी हुई आरंभ की इमारतों में कमाल मौला मस्जिद, लाट मस्जिद, दिलावर खां मस्जिद, मांडू का मलिक मुगीस का मकबरा। परंतु यहाँ की श्रेष्ठतम इमारतों में मांडू का किला और उसके अंदर बनी विभिन्न इमारतें, जामा मस्जिद, हिडोला महल, अशरफी महल, सात मस्जिद मंजिल का महबूब खलजी द्वारा बनवाया गया, विजय स्तंभ, जहाज महल, बाज बहादुर और रानी रूमती के महल मालवा की श्रेष्ठतम इमारतों में से हैं। फिर कश्मीर आप जाएंगे तो आपके सामने एक चित्र भी दिखाई दे रहा होगा। ये बीदर के महबूब में महबूब गवान का मदर मदरसा है, ठीक है, तो इसे भी याद रखिएगा। कश्मीर में भी हिंदू मुस्लिम स्थापत्य कला का समन्वय हुआ। मदी मदनी का मकबरा, श्रीनगर की जामा मस्जिद, शाह हमदान की मस्जिद इस समय की मुख्य इमारतें थी। गुजरात में देखेंगे तो गुजरात में हिंदू और मुस्लिम कला का सबसे अच्छा समन्वय हुआ है। आप देखेंगे काम्बे की जामा मस्जिद, अहमदाबाद की जामा मस्जिद, हैबत खां और सैयद खां आजम के मकबरे, अहमदाबाद का तीन दरवाज़ा, रानी का हुजरा, ढोल का मस्जिद, अहमदाबाद नगर अहमदाबाद में से छः मील दूर शेख अहमद खत्री का मकबरा प्रमुख थे। अहमदाबाद की जामा मस्जिद को फर्गूसन ने पूर्व की बनी हुई सुंदरतम मस्जिदों में से एक माना है। इसके अतिरिक्त महबूब बेगड़ा ने अपने समय की तीन नवीन नगर बसाए। चंपानेर में अनेक सुंदर इमारतें भी बनवाई। चंपानेर में उसके द्वारा बनवाई गई जामा मस्जिद को फर्गूसन फर्गूसन ने स्थापत्य कला की दृष्टि से गुजरात में सर्वश्रेष्ठ बताया है इसे। एक चित्र और आपको सामने एक स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, बीजापुर स्थित गोल गुम्बज है, ठीक है। फिर आप देखेंगे बहमनी राज्य की बात होती है। बहमनी अथवा उसके टूट कर बने मुस्लिम राज्यों के शासकों ने दक्षिण भारत में विभिन्न इमारतें बनवाई, जिसमें हिंदू मुस्लिम स्थापत्य कला हिंदू मुस्लिम स्थापत्य कला स्थापत्य कला का अच्छा मिश्रण है। इसमें से गुलबर्गा और बीदर की मस्जिदें, मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा जो गोल गुम्बद के नाम से विख्यात है, दौलताबाद की चार मीनार और बीदर का महबूब गबा का विद्यालय प्रमुख हैं। पर हिंदू स्थापत्य कला की बात करें तो हिंदू स्थापत्य कला में के नमूने मुख्यतः राजस्थान में प्राप्त होते हैं, जहाँ हिंदू अपनी राजनीतिक स्वतंत्रता की रक्षा करने में सामर्थ रहे। और इसके अतिरिक्त विजयनगर में भी विभिन्न इमारतें और महलों का निर्माण हुआ, परंतु तालीकोटा के युद्ध के पश्चात मुसलमान आक्रमणकारियों ने उस नगर को पूर्णतः नष्ट कर दिया। हिंदुओं ने ने निर्माण शैली में तो मुसलमानों से कुछ सीखा, परंतु कला की दृष्टि से उन्होंने अपनी कला को मुस्लिम कला के प्रभाव से मुक्त रखा, जिसके कारण उस उनकी इमारतें मुस्लिम इमारतों से भिन्न रहीं। मेवाड़ के राणा कुंभा ने अनेक किले, मदर, महल और मंदिर भी बनवाए। उनमें से प्रमुख कुंभलगढ़ का किला, चित्तौड़ की कीर्ति स्तंभ प्रमुख थे। कीर्ति स्तंभ का कुछ भाग लाल पत्थर से और कुछ भाग सफेद संगमरमर से बना हुआ है। चित्तौड़ में ही एक अन्य स्तंभ जैन स्तंभ है और जिसमें नक्काशी का बहुत सुंदर कार्य हुआ है। राजस्थान के अन्य भागों में किले और महल भी बनाए गए, परंतु उनमें से अधिकांश अब नष्ट हो चुके हैं। एक बहुत लंबा समय हो चुका है। दक्षिण दक्षिण में गोपुरम बनाने की प्राचीन कला को विजयनगर सम्राटों ने और अधिक विस्तृत किया और मंदिरों के गोपुरम पहले पहले की तुलना में अधिक बड़े बनाए गए। कृष्णदेव राय द्वारा बनवाया गया विट्ठल स्वामी का मंदिर दक्षिण भारत में की इमारतों में श्रेष्ठ माना गया है। और विभिन्न मंदिरों पर विभिन्न सम्राटों ने नवीन मंडप छत्रप भी बनवाए, जैसे वेल्लोर के किले के पार्वती मंदिर पर कांचीपुरम के वरदा वरदराज स्वामी और एकाम्बरनाथ के मंदिर तथा त्रिचनापल्ली के जम्बूकेश्वर मंदिर पर। इस युग में मुसलमान शासकों द्वारा बनवाई गई इमारतों की विशेषता गुंबद, मीनारें, मेहराब, तहखाने थे। अधिकांश इमारतें मकबरे, मस्जिद, महल और किलों के रूप में हैं। हिंदुओं की इमारतों की विशेषता स्तंभ, नुकीली मेहराबें और उनकी अलंकारिता थी। भारत में प्रवेश करके मुसल मुस्लिम मुस्लिम कला बहुत कुछ परिवर्तित हो गई। बिना प्रयत्न किए ही एक ऐसी स्थापत्य कला का विकास हुआ जो भारतीय इस्लामी कला कहलाई। क्या कहलाई? भारत इस्लामी कला कहलाई। तो इस तरह से आप लोग देखेंगे कि आपका क्या हो गया, जो क्षेत्रीय राजवंशों का जो उदय हुआ था उनके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोगों ने देख ली है। आगे हम लोग अगली क्लास में बात करेंगे मुगल साम्राज्य के बारे में, और इस टॉपिक से आपकी परीक्षाओं में हर साल क्वेश्चंस जरूर पूछे जाते हैं, फिर चाहे आप लोग किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी ही क्यों नहीं कर रहे हैं। तो उस क्लास में हम लोग मिलते हैं, तब तक आप लोग एंजॉय करिएगा। कुछ आपके सुझाव हो तो ज़रूर आप लोग बताइएगा, ठीक है।